हाँ जी, <clears throat> गुड इवनिंग। आज पक्का लास्ट क्लास है फॉरेक्स के रिवीजन की, और जिसमें हम कवर करेंगे कैंसलेशन। सबसे इंपॉर्टेंट है कैंसलेशन, और फिर छोटे-छोटे टॉपिक है। टारगेट ये है कि हम दो घंटे में क्लास ओवर करेंगे मैक्स, उससे ज़्यादा नहीं। इसके बाद कोई रिवीजन नहीं आएगा हंड्रेड परसेंट। लेकिन यूट्यूब में मैं आपके साथ रहूँगा, कुछ नए क्वेश्चन है वो डिस्कशन करना है, कुछ, अ, जो चार्ट्स है या ऐसा कुछ करूँ कि यार एक पंद्रह बीस मिनट में ही पूरा की पूरा फॉरेक्स रिवीज हो, रिवीजन हो जाए, कॉन्सेप्ट सारे रिवीजन हो जाए, ऐसा कुछ पक्का पक्का करेंगे। पर पहले फॉरेक्स खत्म करते हैं। और फॉरेक्स में जो एक बात है वो बात करने जा रहे हैं हम लोग कैंसलेशन की। सर कैंसलेशन में होता क्या है? कुछ नहीं बेटे, बड़ी सिंपल सी बात है। आप और आपको डॉलर पेमेंट करना है बाहर, ठीक है। तो डॉलर जो पेमेंट करना है, मान लो एक लाख डॉलर का पेमेंट करना है किसी पार्टी को यूएस में, और कौन सी डेट मन से लिख रहा हूँ, इकतीस पाँच को। तो आपने किसी बैंक से कॉन्ट्रैक्ट किया और कॉन्ट्रैक्ट किया कि हमें डॉलर चाहिए, और बैंक ने कहा कि ठीक है जी, रुपीस पर डॉलर हम आपको दे देंगे एटी टू का। आज की डेट कौन सी है सर? मान लो आज की डेट है फर्स्ट थर्टी फर्स्ट मार्च, मतलब मार्च के बाद अप्रैल, अप्रैल के बाद में कितने महीने बाद हमें डॉलर मिलने वाला है सर? आज ये है और ये है तीस अप्रैल, और दो महीने बाद इकतीस मार्च, इकतीस मई को हमें डॉलर की ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ तक ठीक है जी सर। और बैंक से हमने बात कर लिया कि हमें एक लाख डॉलर बैंक आप दे दोगे कितने के हिसाब से, एटी टू के हिसाब से। हमारा काम खत्म हो गया कि हमें एटी टू के हिसाब से इस डेट को डॉलर मिल जाएगा। अब आगे क्या हो सकता? आगे ये हो सकता है कि जैसे ही हम इकतीस मई तक पहुंचे और हमें डॉलर का डिलीवरी देना था, उस दिन पता लगा, उस दिन इसको बोला जाता है ड्यू डेट, उस दिन पता लगा कि यार डॉलर तो एक्चुअल में लग ही नहीं रहा, जिस शिप से गुड्स आने वाला था वो शिप डूब गया, किसी वजह से कुछ हो गया कि हमारा, हमें डॉलर लग ही नहीं रहा, और हमारा इधर हमें डॉलर पेबल की जरूरत नहीं है, टेंशन खत्म। या फिर ऐसा हो सकता है, या फिर दूसरी सिचुएशन, दूसरी सिचुएशन ये है कि स्पॉट रेट इकतीस मई को डॉलर का रेट, डॉलर आपको कितने में मिल रहा है, मान लो डॉलर आपको सेवेंटी नाइन में मिल रहा है, वाह, आपने बैंक के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया, दो सिचुएशन मैंने आपको बताया, ये मान लो कि जो हमको डॉलर लगने वाला है वो नहीं लगेगा, या ये मान लो कि यार उस दिन इकतीस पांच को स्पॉट रेट हो गया 79, तो अब हमारे मन में लालच आ सकता है। और लालच क्या आ सकता है? लालच ये आ सकता है कि यार 79 का हो गया, इस बैंक से मैंने कॉन्ट्रैक्ट किया था 82 में खरीदने का, तो मैं 82 में क्यों खरीदूं, मार्केट में तो 79 हो गया, तो क्यों ना मैं 79 का ले लूं, ये भी बात हो सकती है। हाँ बोलिए। हाँ सर, तो मैं इस बैंक से बात ही ना करूं, इस बैंक से बात ही ना करूं, मैं जाऊं और मार्केट से 79 का खरीद लूं, क्या ऐसा किया जा सकता है? मैं कहूँगा बैंक फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट जो किया था ना, चलो उसको कैंसिल करते हैं, नहीं खरीदना, मुझे मार्केट में 79 का खरीदना है। क्या फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल किया जा सकता है? अगर आपका कहना है नहीं तो गलत बात है, हम वही तो पढ़ रहे हैं, forward contract cancellation of forward contract, forward contract cancel किया जा सकता है, पर ये बैंक हमसे कुछ ना कुछ तो चार्ज लेगा। और चार्ज क्या लेगा? चार्ज ये लेगा कि भाई कस्टमर आपको कितने का फायदा दिख रहा है, हमने, हमें तो 3 रुपए का फायदा दिख रहा है, आपसे खरीदते तो 82 का, मार्केट में खरीदेंगे तो 79 का, 82 माइनस 79 इंटू 1 लाख ही है क्या, 1 लाख, तो टोटल मिलाकर कस्टमर खुश है। क्यों खुश है? बोले हम, मुझे तो 3 लाख का फायदा हो रहा है। बैंक कहता सुनो कस्टमर कितने का फायदा हो रहा है, 3 लाख का ना, तो बोले ठीक है कैंसिल कर दो, कुछ कैंसिलेशन चार्जेस दे देना। बोले कितना बोलो ना, मैं तो देने को तैयार हूँ। बोले 3 लाख दे देना, और 3 लाख नहीं 3 लाख प्लस कुछ, वो कुछ फ्लाइट चार्ज वगैरह हो गए। इट मीन्स बैंक कहेगी कि ठीक है कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर दीजिए, 3 लाख रुपए जो आपको प्रॉफिट हो रहा है उसमें कुछ और जोड़ देना, वो हमको दे दो, कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर दो। This is the problem. Sir इसको फायदा क्या है फिर? तो कोई फायदा नहीं है ना। अगर वो सोच रहा है मैं मार्केट से खरीदूँगा तो गलतफहमी है। तो फिर इसका मतलब सर कॉन्ट्रैक्ट तो कभी कैंसिल ही नहीं होगा। होगा कॉन्ट्रैक्ट तो कैंसिल होगा। कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करने से इसको तो कोई फायदा नहीं होने वाला है ना बेटे, लेकिन कुछ मजबूरियाँ होती है जिसकी वजह से फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करना होता है। और मजबूरी मैंने बताया कि ये गुड्स जो हमें जिस सामने वाले एक पार्टी को पेमेंट करना था अब नहीं करने वाला। और एक क्वेश्चन है एनपी वाला, आगे करवाऊँगा तो वहाँ समझ में आ जाएगा। तो यहाँ क्या रेट है, यहाँ ऐसे लिखा रहता है स्पॉट रेट, ड्यू डेट पे कैंसिल हो रहा है, कैंसिलेशन ऑन मैच्योरिटी बोलते हैं, रुपीज पर डॉलर।
और इसको ले लेते हैं 83 और कम कर लेते। क्यों ना मैं इसको वहाँ समझाऊं कहाँ, एग्जाम्पल के साथ, यस तो ज़्यादा मजा आएगा। अभी मैंने कहा क्या कैंसिलेशन हो सकता है? यस। कब हो सकता है? ड्यू डेट। लेकिन कभी-कभी ये कब हो सकता है? जब हमें पता लग रहा है कि हमें सामने वाली पार्टी को पेमेंट नहीं करना पड़ा, इसे बोला जाता है कैंसिलेशन ऑन मैच्योरिटी। कभी-कभी हमें ऐसा लगता है कि नहीं नहीं हमें यही पता लग गया, 30 अप्रैल को ही पता लग गया कि यार 31/5 को मुझे डॉ-, जो डॉलर की जरूरत थी अब जरूरत नहीं पड़ने वाली है। It means मैं यही पहले से ही पता लग गया कि अब डॉलर की जरूरत नहीं पड़ने वाली। इसको क्या बोलते होगे? इसको बोलते होगे कैंसिलेशन बिफोर मैच्योरिटी। अगर यहाँ कैंसिल करे तो कैंसिलेशन ऑन मैच्योरिटी, यहाँ कैंसिल करे तो कैंसिलेशन बिफोर मैच्योरिटी। ठीक है। अगर सर अगर हम यहाँ जाए ही ना, प्रॉब्लम तो ये है, तब हम बैंक के पास जाएँगे कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करवाने के लिए। अगर हम बैंक के पास जाए ना तो क्या प्रॉब्लम? कोई प्रॉब्लम नहीं। बैंक आपका इंतजार करेगा कितने दिनों तक? 3 दिनों तक, और फिर आपके कॉन्ट्रैक्ट को ऑटोमेटिक कैंसिलेशन कर देगा। This is automatic cancellation. या फिर क्या बोल सकते हैं, overdue forward contract. Overdue, due से ऊपर चला गया, फैट फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, बहुत सारे नाम है, मैं नाम पर नहीं जाना चाहता, ठीक है। सर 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 30 अप्रैल को ही डिलीवरी आ गई, ये लो। हमें इस पर्सन को पता लगा कि 31/5 का तो आपने फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट यहाँ किया था, कब के लिए? 31 मई के लिए, पर 30 अप्रैल को ही डॉलर की जरूरत पड़ रही है। 30 अप्रैल को हमारा गुड्स पहले ही आ गया, एक महीने पहले आ गया, तो क्या मैं इस बैंक के पास जाऊँगा? यस। और बैंक के पास जाऊँगा, भैया डिलीवरी पहले आ गई, मुझे भी आपसे डिलीवरी जल्दी चाहिए डॉलर की। इसको बोला जाता है अर्ली डिलीवरी, बस और कुछ नहीं। कैंसिलेशन में और एक्सटेंशन तो बड़ा आसान है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। दो तीन चीजें पढ़ाना है, cancellation on maturity, cancellation before maturity, overdue forward contract और अर्ली डिलीवरी, बस इनसे कॉन्सेप्ट हम खत्म करेंगे। ठीक है जी, ठीक है, स्टार्ट करें। ये जो लिखा हुआ है ये आपके काम की बात नहीं है, मैं सिर्फ एग्जाम्पल से बात करूँगा, एग्जाम्पल आपके सामने है, एग्जाम्पल या क्वेश्चन, बस इसी से मैं बात करूँगा। ये एग्जाम्पल आपके सामने है।
तो चलो बात करते हैं क्या लिखा। बिल्कुल इस एग्जाम्पल को ठीक से समझना, बड़ा अच्छा एग्जाम्पल है, ठीक से समझ। Ram had entered into forward to buy dollar one lakh. Actual में क्वेश्चन एग्जाम्पल है तो पूरी बात नहीं लिखी हुई है, पर फिर भी मैं बता देता हूं। ये कौन है सर, इसका नाम क्या है? इसका नाम है राम। और राम ने इंपोर्ट किया है तो डॉलर पे करना होगा यूएस की पार्टी को एक लाख। डॉलर किस डेट में पे करना है? तो डॉलर पे करना है मान लो एक अप्रैल को। आज की डेट कौन सी, मान लो अभी मार्च चल रहा है या कोई भी डेट चल रही है, पर एक अप्रैल है ड्यू डेट। तो राम बैंक के पास गया और बैंक के साथ कॉन्ट्रैक्ट कर लिया कि बैंक हम आपसे एक लाख डॉलर खरीदेंगे और किस रेट पे खरीदेंगे, सेवेंटी फाइव। ये आज, और आज ही आपने बैंक के साथ कॉन्ट्रैक्ट कर लिया और इंतजार कर रहा है। किस बात का इंतजार? मैच्योरिटी डेट आएगी, मैं यहां से डॉलर खरीदूंगा और इस पर्सन को दे दूंगा। और डॉलर कितने में खरीदूंगा? सेवेंटी फाइव। ऑलरेडी बुक हो चुका है और आपने इंतजार कर किया और ये आ गया मैच्योरिटी डेट या आ गया ड्यू डेट। और ड्यू डेट को पता लगा एक अप्रैल को कि साहब अब हमें इसने कहा कि प्लीज मुझे डॉलर का पेमेंट मत कीजिए, मुझे नहीं चाहिए, हाँ मैं आपको गुड्स नहीं पहुंचा सकते, या वो गुड्स आया नहीं। इसने तो अपना काम खत्म कर दिया। प्रॉब्लम हम यहां फंस गए, बैंक के साथ फंस गए हम लोग। बैंक गया तो वो क्या बोल रहा है या आपके साथ क्या हुआ मुझे मत बताओ, मेरे साथ आपने कहा था कि डॉलर खरीदूंगा तो आपको खरीदना ही पड़ेगा सेवेंटी फाइव के साथ। राम कह रहा भैया मैं करूं क्या उस डॉलर का, मुझे तो डॉलर लग नहीं रहा है। बोले झूठ मूठ में खरीदते हैं। मतलब सर, मतलब बोले सुनो, मान लो हम आपको डॉलर बेचेंगे, बेचने की बात हुई थी ना, सबसे पहला काम है कि आप लिख लिया करो ये कौन सा कॉन्ट्रैक्ट है। सर ये है selling contract of bank. Bank का बेचने का कॉन्ट्रैक्ट है तो बैंक तो बेचेगा, कितने में बेचेगा? सेवेंटी फाइव। अब बोले आपको डॉलर लग रहा है क्या? बोले नहीं मुझे तो नहीं लग रहा है। तो चलो वापस मुझे भेज दो। बैंक देखो बेवकूफ बना रहा, बोले वापस मुझे ही भेज दीजिए और मैं आपसे खरीदूंगा। कितने का? Seventy two. बैंक का किस चीज का कॉन्ट्रैक्ट है? बेचने का, तो बैंक बेचेगा और वापस खरीदेगा, कितने के हिसाब से? Seventy two. अपोजिट काट रहा हो आप कॉन्ट्रैक्ट पर। सेवेंटी टू है इंटरबैंक रेट, क्वेश्चन बताएगा हालांकि यह है इंटरबैंक रेट, इसमें से मार्जिन खरीदेंगे, बैंक खरीदेगा तो और कम में खरीदेगा, तो मार्जिन माइनस हो जाएगा seventy two point one point one zero percent. तो यह आ गया seventy one point nine two eight या nine three, seventy one point nine three. अब बैंक कहता सुनो सुनो, अब बैंक देखो आपसे कैसे पैसे वसूल करता है। बैंक का ये कहना मैं आपको बेचता तो कितने में बात हुई थी? 75। मैं आपसे खरीदता तो कितने में बात हुई थी? 71.93। मैं आपको बेचूँगा ज्यादा में, मैं आपसे खरीदूँगा कम में, तो मुझे तो फायदा हो गया। कितने का? एक डॉलर पे 3.07 रुपीस, टोटल एक लाख डॉलर है। तो प्लीज एक काम करो, ना तो आप डॉलर खरीदो ना तो बेचो, मुझे तीन लाख सात हजार रुपए मेरा कैंसिलेशन चार्जेस के रूप में दे दीजिए, दैट्स इट। इट मींस ना तो एक्चुअल में बेचा जाएगा, ना तो एक्चुअल में बैंक बेचेगा, ना तो वापस खरीदेगा। बस झूठ मूठ में हम सोच के देख रहे हैं कि एक्चुअल में बेचता तो 75, वापस खरीदता तो ये, तो जो डिफरेंस है हम कस्टमर से वसूल कर लेंगे। हम का मतलब मैं बैंक के एंगल से बात कर रहा हूं सर, कोई दिक्कत? दिस इज, और कुछ नहीं है। ये कैंसिल हो रहा है कॉन्ट्रैक्ट कब हो रहा है? मैच्योरिटी को हो रहा है, इसलिए इसका नाम है कैंसिलेशन ऑन मैच्योरिटी। सर एक बात बोले, भगवान ना करे अगर ये रेट 77 होता तो 77 माइनस पॉइंट वन परसेंट तो ये आ जाता 76.92। तो सर अब कैसे काम होता? बैंक बेचता 75 में और आपसे खरीदता 76। तो सर इस कंडीशन में तो बैंक को प्रॉफिट नहीं होता, इस कंडीशन में तो कस्टमर को फायदा हो जाता। कितने का फायदा हो जाता? 76.92 माइनस 75 इंटू एक लाख, तो वन लाख नाइन्टी टू थाउजेंड। अब की बार प्रॉफिट किसको हो जाता? कस्टमर को। तो क्या ऐसा होता सर कि, अ, बैंक एक लाख कस्टमर को बुलाता, आ जाओ भाई एक अप्रैल आ गया, जो हुआ हुआ, चलो वन लाख नाइन्टी टू थाउजेंड आप रख लीजिए क्योंकि मुझे फायदा हो रहा। क्या बैंक ऐसा करता? हाँ जी करता। इट मीन्स यहाँ फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट है तो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट और कस्टमर यहाँ जाता और कस्टमर कहता डिफरेंस अब मुझे दे दीजिए। इट मीन्स या तो डिफरेंस कस्टमर को भी मिल सकता है, कस्टमर को फायदा होगा तो कस्टमर को मिलेगा, बैंक को फायदा होगा, जिसका फायदा उसकी बात, ठीक है। पर जनरली बैंक को फायदा होता है, जनरली मैं बात कर रहा हूं, और इसका बोला जाता है कैंसिलेशन चार्जेस, इसी का नाम है कैंसिलेशन चार्जेस, ठीक है। ठीक है सर, मजा आ गया। हमेशा जब भी काम करो, जब भी काम करो हमेशा सोचेंगे कि बैंक का कौन सा कॉन्ट्रैक्ट है, बाइंग है कि सेलिंग। अगर सेलिंग है तो अपोजिट कौन सा जाएगा, बाइंग। अगर ये बाइंग होता तो अपोजिट कौन सा हो जाता, बैंक का कौन सा कॉन्ट्रैक्ट है, ये आपको सोचना पड़ेगा। चलो जी, एग्जाम्पल नंबर 78 क्या लिखा हुआ है, थोड़ा सा इसमें मैंने करेक्शन भी करवाया, कुछ मिसप्रिंट था तो जिन लोगों के पास आंसर शीट हो, प्रिंट आउट होगा वो ठीक कर दीजिएगा। देखिए क्या लिखा हुआ है।
देखो, Ram had entered into forward contract to sell dollar one lakh. Ram ने बेचने का कॉन्ट्रैक्ट किया, इसको समझा दे रहा हूं क्योंकि एग्जांपल है तो सारी बातें नहीं लिखी होगी। राम ने एक्चुअल में एक्सपोर्ट किया तो डॉलर आने वाला है, जो डॉलर आने वाला है राम ने कहा मैं बैंक आपको बेच दूंगा, मतलब बैंक के एंगल से सोचिए कौन सा कॉन्ट्रैक्ट है सर, ये है बाइंग कॉन्ट्रैक्ट। और it means bank ने कहा हम आपसे डॉलर खरीद लेंगे, कितने के हिसाब से, 75.50 के। ठीक है, ये आज की बात। अब बात कब की आ रही, तीन महीने बाद जो ड्यू डेट थी उस समय रेट हो गया 72.50, 72.75। ठीक है जी, और कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो गया। तो सिंपल से इंपॉर्टेंट बात, पहला कौन सा बैंक का बाइंग, तो उसको काटने के लिए अपोजिट कॉन्ट्रैक्ट लेना पड़ेगा। बैंक के हिसाब से सेलिंग, तो सेलिंग कॉन्ट्रैक्ट के लिए 72.75 प्लस क्या करेगा, मार्जिन। It means bank ने कहा था मैं खरीदूंगा, मतलब बैंक खरीदेगा जिस रेट पे बात हुई थी 75.50, बैंक ने खरीदा, बैंक वापस बेच देगा, कितने में बेच देगा, 72.75 प्लस 0.1% 72.82। अब यहां सोचना कस्टमर को फायदा कि बैंक को फायदा। बैंक खरीद रहा है महंगे में, बैंक बेच रहा है सस्ते में, प्लस या माइनस वो मुझे नहीं आता, सीधा सीधा कर। तो सर बैंक कस्टमर को फायदा है 2.68, तो बैंक कस्टमर को बुलाएगा और कस्टमर को दे देगा two lakh sixty eight thousand. That's it. इस क्वेश्चन में ऐसा कुछ नहीं है समझाने वाला। चलिए आगे, ये सब लिखा हुआ कि डिफरेंस या तो रिकवरेबल होगा या तो पेएबल होगा कस्टमर को, इसको कैंसिलेशन, ये सब मैंने आपको लिखवा चुका। एक क्वेश्चन, एक एग्जांपल और उठा रहा है, सॉरी, एग्जांपल नंबर 79, अच्छा एग्जांपल है। एक्सटेंशन भी मैं कवर करने की कोशिश करूंगा, पर ये एग्जांपल है क्या। अभी तक जो बात हो रही थी वो बात हो रही थी कैंसिलेशन ऑन मैच्योरिटी। अब सुनना बात, selling contract of bank, bank का सेलिंग कॉन्ट्रैक्ट है और ये डॉलर खरीद के हम बेच देंगे, और कितने में बात हो गई, seventy two, two point five zero. ठीक है, और किस डेट की बात हुई है सर, डेट भी लिख देता हूं, डेट थर्टी फर्स्ट मार्च दो हजार बाईस। It means bank एक लाख डॉलर बेचेगा 72.50 में, कब, 31 मार्च 2022, और ये है आज। और हम इंतजार कर रहे हैं डेट आएगी, थर्टी फर्स्ट आएगी, थर्टी फर्स्ट मार्च आएगी, और 31 जनवरी 2022 को ही पता लगाया इस पर्सन ने बोला कि भाई अब हमें डॉलर नहीं चाहिए, कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल, हमारे और आपके बीच में अब कोई डील नहीं।
यही पता लग गया थर्टी फर्स्ट जनवरी को, और बैंक से बात हुई थी कब, इकतीस मार्च को। बैंक हमको, मतलब बैंक का कौन सा कॉन्ट्रैक्ट है, सेलिंग, इस डेट के लिए, पर यही पता लगा तो, और यही ये पर्सन बैंक के पास पहुँच गया, बैंक हमको हमारा कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करना है। एक कसम खा लो, जो रेट दोनों जो कैंसिलेशन वाला रेट होता ना, it means bank का कौन सा कॉन्ट्रैक्ट है सेलिंग, और इसको काटने के लिए कौन सा बाइंग, ये दोनों ही रेट एक ही डेट के होना चाहिए। इंपॉर्टेंट शब्द, ये दोनों ही रेट एक डेट के होना चाहिए। It means अगर 72.50 जो है वो थर्टी फर्स्ट मार्च का है, तो दूसरा जो अपोजिट रेट है वो भी थर्टी फर्स्ट मार्च का ही होना चाहिए, तभी कटेगा कॉन्ट्रैक्ट। पर यहाँ जब मैं खड़ा हूँ तो मुझे थर्टी फर्स्ट मार्च का रेट कैसे पता लगेगा? कोई बात नहीं, ये कब का रेट है सर? ये आज का। ये कब का रेट है सर? ये एक महीने बाद का, अट्ठाईस फेब का। कोई बात नहीं। ये कब का रेट? ये थर्टी फर्स्ट मार्च का रेट है, लेकिन सर ये फॉरवर्ड रेट है। फॉरवर्ड रेट रहे, स्पॉट रेट रहे, मतलब नहीं है, दोनों रेट एक ही रेट के होना चाहिए। इसका मतलब सर बात समझ में आ गई, बैंक का सेलिंग कॉन्ट्रैक्ट था तो बैंक का बाइंग कॉन्ट्रैक्ट और ये वाला रेट लेंगे, बिल्कुल सही, सत्तर रुपए साठ पैसे, इसमें कुछ है नहीं। मतलब सर बात ये हुई है कि कैंसिलेशन ऑन मैच्योरिटी हो तो स्पॉट रेट लेना, क्योंकि उ-, उसी दिन का रेट होता है। कैंसिलेशन बिफोर मैच्योरिटी हो तो हमें देखना पड़ेगा यहाँ इस डेट के लिए फॉरवर्ड रेट है अवेलेबल कि नहीं, और दोनों रेट एक डेट किया जाएगी। बाकी तो जैसे प्रोविजन चल रहे थे वैसे प्रोविजन चलेगी। It means bank का किस चीज का था सर? बैंक का, अ, देखो बेचने का कॉन्ट्रैक्ट था, तो बैंक बेचेगा 72.50 में, इसको ठीक कर लेना, यहाँ पे मिसप्रिंट है, यह है 72.50। और बैंक वापस खरीदेंगे और कितने में खरीदेगा? 70.53। ये कैसे आया? इसमें से क्या माइनस होगा? इसमें से मार्जिन माइनस होगा। 70.60 माइनस 0.1%, 70.53, तो 72.50 माइनस 70.53, तो ये आ गया 1.97 इंटू एक लाख, तो ये आ गया 1,97,000। अमाउंट रिकवरेबल फ्रॉम कस्टमर, क्योंकि बैंक को क्या हो रहा है? बैंक को फायदा हो रहा है, बैंक बेच रहा है ज्यादा में, खरीद रहा है कम में, बैंक को फायदा है। ठीक है, दो चीजें, कैंसिलेशन ऑन मैच्योरिटी और कैंसिलेशन बिफोर मैच्योरिटी, आपको समझ ये सब लिखा है तो ये तो पढ़ लोगे इसमें। एक क्वेश्चन उठाया मैंने आपकी बुक से, क्वेश्चन नंबर 87, क्यों उठाया उसकी वजह भी मैं बता, ठीक।
Suppose you are a banker, one of your export customer, मतलब आने वाला है डॉलर और हम बैंक को देंगे dollar, dollar one lakh forward sell contract, इसने बेचने का कॉन्ट्रैक्ट किया, मतलब बैंक के लिए किस चीज का सर? बैंक के लिए बाइंग कॉन्ट्रैक्ट, बाइंग कॉन्ट्रैक्ट कितने में बात हुई है? बोले 65.52 में खरीद लेंगे। कोई दिक्कत है यहाँ तक? अब कॉन्ट्रैक्ट क्या होगा? However on a due date after 2 month your customer comes to you and request for cancellation of the contract, मतलब ड्यू डेट को कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो रहा है और ड्यू डेट को दो रेट है, स्पॉट रेट है और 1 मंथ फॉरवर्ड रेट है। क्यों दिया है वो मैं आपको समझा। और उसने रिक्वेस्ट किया है for extension of the contract by 1 month. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है यार सामने वाला आया पर्सन ये यहां और बोलता सुनो ना बैंक, सुनिए एक बात, जो मेरा माल आने वाला था आज आ जाना चाहिए था, नहीं आया, एक महीने डिले हो गया, तो बताओ मैं क्या करूं? बैंक कहता भाई कुछ मत करो, पहले तो जो बात हुई थी, कॉन्ट्रैक्ट हुआ था, उसको कैंसिल करते। इट मीन्स एक्सटेंशन के केस में आपको ओरिजिनल फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करना ही पड़ेगा। हो गया कैंसिल। और बोले ठीक है अब क्या चाहिए? बोले मुझे डॉलर चाहिए। तो बोले कब चाहिए, कब के लिए? बोले एक माह। तो चलो नया कॉन्ट्रैक्ट बुक कर लेते हैं, कुछ स्पेशल पर पहले कैंसिलेशन वाली बात करें। ये रेट दिया हुआ है, क्या ये ड्यू डेट में कैंसिल हो रहा है? तो बाइंग रेट तो हमको मालूम है, बैंक खरीदेगा और बैंक बेचेगा। यहाँ इंस्टीट्यूट ने खेल खेला है, सुनना ध्यान से। बहुत सारे बच्चों का कहना कि सर आईसीएआई ने गलत किया है, इट मीन्स ये बाइंग रेट तो उसने भी दूसरा बाइंग रेट ले लिया। बेटे ये बाइंग रेट नहीं है, ये सेलिंग रेट है। यहाँ इंस्टीट्यूट का दिख रहा है, यहाँ गलत तरीके से लिखा हुआ है, ये रेट कम है, ये रेट ज्यादा है। तो एक्चुअल में लिखना चाहिए था 62.68 और 62.72, एक्चुअल में ये लिखना चाहिए था, उसने उल्टा लिख दिया। पर हम बहुत ज्यादा समझदार हैं, हमको मालूम है कि कम है तो वो बिड, भले वो इधर उधर लिख दे, हमें क्या फर्क पड़ा। इट मीन्स पहला रेट बाइंग रेट ये आएगा और सेलिंग रेट ये आएगा, और ये जो रेट है 62.72, ये तो इंटर बैंक होगा, तो इसमें मार्जिन क्या होगा सब बेचा है तो प्लस करना पड़ेगा। तो वही किया होगा क्वेश्चन में 62.72 प्लस 0.1%। तो सर ये आ रहा है एक्चुअल में 62.
सेवन एट टू सेवन। अब बैंक क्या, इंस्टीट्यूट क्या कर रहा है, और जनरली ऐसे होता भी है, ये जो लास्ट के जो डिजिट है ना, इसको हम 25 के इसमें राउंडेड ऑफ कर देते हैं, 25, 50, 75, 100। देखो 27 सबसे ज्यादा किसके करीब है सर, 25 के ज्यादा करीब है, तो राउंडेड ऑफ करके इसको हम 5 कर देंगे। ठीक है, ठीक है सर, ये तो हमको आता है। तो बताओ, बैंक ने खरीदा है 62.52 का, बैंक बेचेगा 62.78 का, तो बैंक को फायदा हो गया है, एक लाख डॉलर है, तो बैंक कैंसिलेशन चार्जेस के रूप में आपसे 26250 वसूल कर लेगा। अच्छा, अब, अब बोलो क्या चाहते हो? बोले अब हमको नया, हमको ये कह रहा मुझे, मेरे पास आ रहा है डॉलर, आप मुझसे खरीद लेना, लेकिन यहाँ नहीं, एक महीने बाद खरीदना। तो बोले ठीक है, एक महीने बाद का रेट ले लेते हैं, 62 पॉइंट खरीदने का रेट यही है एक्चुअल में 62.6400, मार्जिन क्या हो जाएगा माइनस, तो ये आ गया, राउंडेड ऑफ करेंगे 25, 50, 75, 100, करीब किसके है ये वाला सर 75 के, तो 75 कर दिया। ठीक है, हाँ बोलो, अच्छा क्वेश्चन था ये। इसमें ये क्वेश्चन आप बच्चों से बनता कि नहीं बनता? पक्का बन जाता। गलती कहाँ होती? गलती वो जो रेट दे रखा है ना, इसको इसी में गलती हो सकती, बाकी गलती नहीं हो सकती। ठीक, चल रहा है अजी आगे। क्वेश्चन नंबर 89, अच्छा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, और इस क्वेश्चन के आने की उम्मीद है, मतलब बनता है एग्जाम में 8 नंबर का क्वेश्चन, इसलिए अच्छा क्वेश्चन। डिस्कशन कर ले। यस, एक बार रीड करेगी क्वेश्चन। लिखा है एनपीएन कंपनी हैज इंपोर्ट किया है गुड्स, मतलब पेबल है, डॉलर देना है, कितना डॉलर देना है? 7 lakh. The amount is payable after 3 month. तो ये एक पर्सन है, इसने इंपोर्ट किया तो 7 लाख डॉलर देना है 3 महीने बाद। The company has also export किया है तो डॉलर आने वाला होगा 4.5 लाख, और कब आने वाला है? 2 महीने में। ये जाने वाला है 3 महीने में, ये आने वाला है 2 महीने में। क्या नेटिंग हो सकती है? नहीं हो सकती। नेटिंग का एक नियम है कि दोनों कैश इनफ्लो और कैश आउटफ्लो एक ही डेट के होना चाहिए, पर यहाँ नेटिंग पॉसिबल नहीं है क्योंकि 3 महीने बाद देना है, 2 महीने बाद आने वाला है।
फॉर रिसीवेबल, जो रिसीव होने वाला उसका ऑलरेडी आपने फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर रखा है और कितने में 48.90। इट मींस बैंक से बात कर चुके हो आप और बैंक से ये बात कर जो डॉलर आएगा, जो डॉलर आएगा हम आपको 48.90 में दे देंगे। मतलब बैंक ने ऑलरेडी कौन सा कॉन्ट्रैक्ट कर लिया है, इसको खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट कर चुका है 48.90। मार्केट रेट दे रखा है, आज के रेट दे रखा, बस यहाँ रेट जो है ना, रेट आईसीएआई ने क्या कर रखा है सुनोगे, 48.50, 48.70 स्पॉट रेट है, ये आज का है सर। आज का मतलब हमें मतलब नहीं, आज से 2 महीने बाद और आज से 3 महीने बाद का ये दिया हुआ, ठीक है, ये आज का रेट है। अब यार मुझे ये दिया हुआ है 25 और 30, आप होते तो क्या करते 25 और 30, सर 2 मंथ फॉरवर्ड रेट निकाल लेते, यस, तो बोलो कैसे नहीं सर, 48.50 में 0.25 ऐड कर देते और 48.70 में 0.30 ऐड कर देते। इंस्टीट्यूट ने इसको ऐसे भी कर रखा है, 48.50 को हटा के 25 कर रखा है और 70 को हटा के 48.30 कर दिया, जो पूरी तरह से सही नहीं है, क्योंकि यार कैसे दिमाग चलेगा। उसका कहना ये पॉइंट्स दिया है, भाई पॉइंट्स दिया तो स्वैप पॉइंट्स ही तो होता है। पर आईसीएआई ने और एक अच्छा काम करा है, कहा अल्टरनेटिव चाहो तो आप ऐसे भी कर सकते हो, हम ऐसे ही करेंगे, हम ऐसे नहीं करेंगे, ये तो समझ में नहीं आएगा हमको, ठीक है। जो इंस्टीट्यूट जो एस एम स्टडी मैट वगैरह देखता है, मैं उन लोगों के लिए बता रहा हूँ, ठीक है सर, यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं। इसको भी मैंने प्लस करके लिखा, किसमें प्लस किया, स्पॉट रेट में प्लस कर दिया। तो अब एक इंपॉर्टेंट, अगर मुझे 2 महीने बाद जो आना है, क्या उसके लिए मुझे फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करना है? नहीं करना है सर, ऑलरेडी बुक है। 3 महीने बाद जो जाने वाला है, हो सकता है उसके लिए मुझे फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करना पड़े और बैंक से फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करूंगा कि बैंक मुझे चाहिए, मतलब बैंक बेचेगी तो कितने के हिसाब से, 49.15। अगर मुझे अलग-अलग करना है, वही बोल रहा कंपनी, आप रिस्क को कवर कर सकते हो, आपके पास दो ऑप्शन है। पहला कि आप पेबल जो है, पेबल, उसके लिए आप फॉरवर्ड कवर कर लीजिए, ठीक है। रिसीवेबल के लिए क्यों नहीं करना, क्योंकि ऑलरेडी है। क्या किया जाए, निकाला जाए। साढ़े चार लाख जो आएगा, फोर्ट, पहले सात लाख जो जाएगा वो 49.15 के हिसाब से जाएगा। सात लाख जो जाएगा वो 49.15 के हिसाब से जाएगा। तो टोटल मिलाकर पेबल निकल गया, इतना हमको पे करना है इन रुपीस।
दूसरा, जो साढ़े चार लाख आने वाला, लेकिन वो कब आ जाएगा? दो महीने में आ जाएगा, यहीं आ जाएगा। वो 48.9 के हिसाब से ठीक है, ये भी ठीक है। अब दिक्कत क्या है? दिक्कत है कि सर ये जो कैश फ्लो है, आउटफ्लो, ये तो तीन महीने का, और ये ये तो दो महीने में आ जाएगा। तो हमें तो यहाँ का कैश आउटफ्लो निकालना, हमें कंपैरिजन करना है ना दो ऑप्शन। ये वाला ऑप्शन हालांकि मैंने पढ़ा नहीं है, पर दो ऑप्शन में कंपैरिजन करना कि दोनों कैश फ्लो एक ही समय के होना चाहिए। तो यहाँ जो आएगा पैसा उसको हम एक महीने के लिए इन्वेस्ट कर देंगे, वही उन्होंने किया है। उन्होंने कहा वैसे सर इन्वेस्टमेंट करोगे उसका रेट कहाँ दिया? बेटे वो इधर दिया हुआ है, टू लैग द रिसीव। ये पॉइंट पढ़ने के बाद यहां लिया है बारह परसेंट। बारह परसेंट क्या लिखा? कॉस्ट ऑफ रुपीस फंड बारह परसेंट। इसलिए मैं उसको एक महीने के लिए एक्सटेंड कर दिया। तो जो पैसा मिलेगा मुझे दो महीने में उसको बारह परसेंट एक महीने के लिए हम इन्वेस्ट कर देंगे, तो टोटल कैश इनफ्लो हमारा इतना। ये कब? तीन महीने में, ये एक महीने के लिए इन्वेस्ट किया है। और ये पैसा कब जा रहा है? तीन महीने में। ये पैसा कब मिलेगा? तीन महीने में। तो नेट कैश आउटफ्लो, और ये पैसा कब जा रहा है मेरा? After three month. एक्चुअल में इस क्वेश्चन में क्या है, इस क्वेश्चन में यही बताने की कोशिश किया जा रहा है कि देखो दोनों में से किसमें कैश आउटफ्लो कम हो रहा है। सर दूसरा ऑप्शन क्या है? दूसरा ऑप्शन सुनो, दूसरा ऑप्शन मुझे ज्यादा अच्छा लगा। दूसरे ऑप्शन में ये बोल रहा है कि सुनो सर, एनपीएन कंपनी एक और काम हो सकता है, सुनो क्या हो सकता है, ध्यान से देखो बेटा क्या स्ट्रेटजी बनाए। जो ऑलरेडी कॉन्ट्रैक्ट बुक किया है प्लीज इसको कैंसिल कर दीजिए। क्यों? ये पर्सन जो देगा उसे रुको तो रुको, कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर देंगे, ठीक है। ये बैंक हमसे कैंसिलेशन चार्जेस लेगी, बोले दे देंगे दे देंगे, अभी रुक जाओ। और इस पर्सन से बोलो कि प्लीज आप जो दो महीने बाद पेमेंट करने वाले हो ना, आज से आज दो महीने बाद मत कीजिए, तीन महीने बाद कीजिए। उससे होगा क्या? उससे हम नेटिंग कर पाएंगे, बात समझ। और सुनो फिर ऐसा होगा, फिर नेटिंग का मतलब इसमें से ये माइनस कर देंगे, सात लाख माइनस चार लाख पचास हजार, तो फिर हमें नेट डॉलर दो लाख पचास हजार ही पेबल रहेगा, और जो पेबल रहेगा हम इसके हिसाब से कॉन्ट्रैक्ट कर लेंगे। ये जो रेट्स दिया ये इंटरबैंक नहीं है, मार्जिन दिया नहीं है, तो ये इंटरबैंक रेट नहीं है, ठीक है जी। बात समझ में आ रही क्या है? पहले कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करो, कौन सा वाला? रिसीवेबल वाला कर दिया। इसको, इससे कहो कि आप जो चार लाख पचास हजार रुपए देने वाले हो ना डॉलर, वो दो महीने बाद नहीं तीन महीने बाद, उसकी वजह से, और हम आपसे इंटरेस्ट लेंगे एक महीने का, तो वो कहेगा भैया अभी ले लो दो महीने, इस पे इंटरेस्ट सामने वाला नहीं देगा, ये शब्द लिखा है।
To lag the receivable by one month, receivable को एक महीने तक एक्सटेंड कर दो। और बोले cover the risk only for net amount, net amount के लिए कवर कर लेंगे, ठीक है, बचे हुए के लिए ढाई लाख के लिए। ये शब्द क्या बोल रहा है, no interest for delay the receivable is earn. इसका मतलब हम इससे बोल रहे हैं ना कि जो हमको रिसीवेबल होने वाला वो एक महीने बाद दे दो, हम आपसे इंटरेस्ट लेके, ऐसा नहीं इस पे इंटरेस्ट नहीं मिलेगा, ठीक। और बताइए कौन सा अच्छा, तो सबसे पहले कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल तो करना पड़ेगा। इधर आप इसको मना कर रहे हो तो बैंक वाले को भी मना करना पड़ेगा। कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करते हैं, कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल। अब सुनो, तो कॉन्ट्रैक्ट कैंसिलेशन चार्जेस बैंक खरीदेगा 48.90 पर, यहां कैंसिल हो दो महीने का खरीदेगा और बैंक बेचेगा 49 पे, 48.9 सस्ते में खरीदेगा मैं तो कैंसिलेशन चार्जेस निकल जाएगा। 48.90, 49, 10 पैसे का बैंक को फायदा, साढ़े चार लाख डॉलर है तो forty five thousand, forty five thousand हमारा क्या आ जाएगा, कैंसिलेशन चार्जेस। ये कब देना पड़ेगा? तब 45,000 सोच के बताना, ये पैसा मुझे कब देना बैंक वाले को, यहां देना है कि यहां देना है कि यहां देना। सर जिस दिन कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो रहा है, कैंसिल तो इसी दिन हो रहा है, तो 45,000 मैं दे दूंगा किसको, बैंक वाले को आज 45,000। ठीक है जी। आगे क्या होगा, आगे सुनो। और अब हम ढाई लाख डॉलर 49.15 के हिसाब से खरीदने के लिए, तो पैसा कितना जाएगा देख लेते हैं। ढाई लाख ये आ गया, ढाई लाख इंटू 49.15 इतना पैसा जाएगा, कैंसिलेशन चार्जेस का इतना जाएगा, तो टोटल कैश आउटफ्लो इतना। तो बताइए कौन सा option? Sir option A is better, जैसा चल रहा था वैसा चलने दो, इसमें पैसा कम जा रहा है। आपके मन में भी डाउट्स आ गए होंगे, हाँ सर इतनी बड़े हम तो हम सीए लोग हैं, हमारे मन में डाउट नहीं आएगा तो कैसे चलेगा। ठीक है, क्या डाउट आए होंगे जरा सुनो। आपके मन में ये डाउट आ गया होगा कि सर बोलो ये जो 45,000 जा रहा है आज, इस पे इंटरेस्ट भी तो जुड़ेगा तीन महीने का। यस, इस पे इंट-, अभी एक पॉइंट के लिए आप भेदभाव करते, इस पॉइंट के लिए तो आप बड़ी-बड़ी बात कर रहे थे, जो पैसा यहां मिलने वाला उसको एक महीने का इंटरेस्ट है, पर ये जो पैसा जा रहा है इस पे भी तो इंटरेस्ट की बात कीजिए ना, इंटरेस्ट की बात क्यों नहीं कर रहे? लिखा तो if the cost of rupees fund is 12%, interest क्यों नहीं लगेगा उस पर? पैंतालीस हजार दो के वो तो आज दे रहा ना, इंस्टीट्यूट ने नहीं लिया।
आप चाहो तो ले सकते हो, मैं नहीं ले रहा हूँ, मैं तो वही करूँगा जो इंस्टीट्यूट कर रहा है। इस क्वेश्चन के लिए सॉरी, जैसा आईसीएआई ने किया वैसे। ठीक है सर। अब आ गया हमारा, अब दो टॉपिक बचे हैं कैंसिलेशन के, एक ऑटोमेटिक कैंसिलेशन या ओवरड्यू फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, जो कि एमटीपी में आया हुआ है क्वेश्चन। ठीक, एक पॉइंट में थोड़ा गड़बड़ है एमटीपी में, उस पर मैं बात करूँगा। और दूसरा करना हमको अर्ली डिलीवरी, हमारा कैंसिलेशन पूरी तरह से खत्म हो जाए। ठीक है जी, चलो जी, तो अब दो क्वेश्चन करवाना है और दोनों क्वेश्चन अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं। ऑटोमेटिक कैंसिलेशन क्या लिखा है वो बाद में समझेंगे, सीधा सीधा मैं क्वेश्चन पे आ रहा हूँ और अच्छा क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन देख ही रहा है आपको। हाँ सर, समझने ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा इसमें, कॉन्सेप्चुअल जो काम की बहुत ज़्यादा लंबी स्टोरी खींचने का, इसका डिटेल में देखना तो एक डेढ़ घंटे का लेक्चर ऑलरेडी डला हुआ है। क्वेश्चन नंबर 90 है, ओवरड्यू फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट या ऑटोमेटिक कैंसिलेशन बोल दो या फैट फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट बोल दो, जो हालाँकि ऑटोमेटिक कैंसिलेशन नहीं है, इसमें कस्टमर खुद आता है। सुनो, an importer booked a forward contract with his bank. Importer से क्या समझ सर, ये इसकी बात हो रही है, इसका नाम है इंपोर्ट। इसने इंपोर्ट किया तो पे करना है, पे क्या करना है, डॉलर दो लाख। तो बैंक ने बेचने का कॉन्ट्रैक्ट किया होगा, मतलब सेलिंग कॉन्ट्रैक्ट है। कितने में बात हो रही है और कब बात हो रही है? बात हो रही है ये 10 जून की। It means bank आपसे कह रहा है कि सुनो इंपोर्टर, हम आपको बेच देंगे दो लाख डॉलर। कितने में बात होगी? 64.4, और कौन सी डेट में? 10 जून को। ठीक है, होता क्या है, करेंसी फ्लक्चुएट, फ्लक्चुएशन ज्यादा होता है। अगर फ्लक्चुएशन ज्यादा होता है तो खुद बैंक बिना कवर कर रख कर, उनके पास कुछ वो अपने पास अपने स्टॉक में अपने, अ, लॉकर में डॉलर जमा करके वो क्या करते, वो उनके पास नहीं होता, वो किसी और से खरीद के आपको ट्रांसफर करते हैं, क्योंकि करेंसी रखने से फ्लक्चुएशन ज्यादा होगा, फ्लक्चुएशन ज्यादा होगा तो आप लॉस भी हो सकता है। इसलिए उनका ये कहना हम कभी अपने पास रखेंगे नहीं। आपसे बात हुई है ना कि हम आपको 3 महीने बाद डिलीवरी देंगे, तो हम किसी और बैंक से कवर कर लेते कि वहाँ से लेकर आपको दे देंगे। तो ऐसे ही उन्होंने बात करके रखा है किसी और बैंक से। तो बैंक का नामकरण कर देते, दिक्कत नहीं, इसका नाम बैंक ए बोल दूँ, इसका नाम बैंक बी बोल दूँ और ये बैंक सी बोल दूँ। ये किधर से आया? आया है, समझो।
ठीक है सर, तो बात हो गई है। इससे बोले कि इसने कहा कि ठीक है जी कवर कर लिया, कितने में, 64.28 में। दो रेट हमारे काम के। हम 10 जून को इससे लेके 64.28 में और ट्रांसफर कर देंगे 64.4000 में, और हमें फायदा है, हमको इतना मालूम है। अभी मैंने क्या पढ़ा है, अभी मैंने ये वाला पैराग्राफ पढ़ा है बस, और कुछ नहीं। आगे चले। The exchange rate for dollar in interbank 10 जून को रेट और 13 जून का रेट दे रखा है। ये है आज जिस दिन कॉन्ट्रैक्ट बुक हुआ 10 जून, ये क्या है ड्यू डेट, और 13 जून क्यों लिखा है? एक्चुअल में फेडाई के रूल है कि अगर 10 जून को कस्टमर नहीं आता है तो आप 3 दिन इंतजार कीजिए, 3 दिन बाद कॉन्ट्रैक्ट ऑटोमेटिक कैंसिल कर दिया जाना। आप ऑटोमेटिक कैंसिल कर दीजिए, जो भी प्रॉफिट या लॉस होगा वो किससे होगा, कस्टमर से हम वसूल कर लेंगे। अगर अब बहुत सारे रूल्स हैं, ऐसा नहीं है कि एक रूल्स, अब मैं बोलते जाऊँगा तो हो सकता है आपको एक आध पॉइंट कहीं लिखना पड़े। हम कब तक का वेट करेंगे सर? 10 जून। पहले 15 दिन हुआ करता, अभी 3 दिन है, 3 दिन तक इंतजार कीजिए। और 3 दिन तक अगर कस्टमर नहीं आया ना तो भाई आप कॉन्ट्रैक्ट खुद ब खुद इस दिन का रेट जो भी है वो ले लेना और कैंसिल कर देना। रेट कैंसिल करने के लिए कौन से डेट, 3 दिन बाद जो भी रेट होगा वो रेट लेकर कैंसिल कर देना। अगर बैंक आपको फायदा है तो आप कस्टमर के घर जाके पैसे वसूल करना। अगर सर मुझे फायदा नहीं, कस्टमर को फायदा हो रहा है ये कैंसिलेशन से कस्टमर को, तो बोले उसको, उसको पैसे वापस नहीं, पैसे नहीं दिए जाएँगे। It means याद करो इससे पहले क्या होता था, इससे कस्टमर को प्रॉफिट होता था तो हम कस्टमर को दे देते थे, और बैंक को प्रॉफिट होता था तो कस्टमर से हम वसूल कर लेते थे। लेकिन यहाँ जब ऑटोमेटिक कैंसिल होगा, कस्टमर ड्यू डेट के बाद कैंसिल होगा, तो अगर, अगर ड्यू डेट के बाद कैंसिल हो रहा है तो बैंक को फायदा, तो बैंक वसूल तो कर लेगा कैसे भी करके, लेकिन अगर कस्टमर को फायदा है तो चलो गए तो गए, क्या मतलब, हम कस्टमर से कोई बात नहीं करेंगे, बैंक को कभी लॉस नहीं होगा, ठीक है। इसलिए यहाँ तेरह, तेरह जून का भी बहुत सारा रेट दे रखा है और 10 जून का भी बहुत सारा। प्रॉब्लम इन रेट्स में है बस, ठीक है, और उसको मैंने प्रॉपर वे में यहाँ लिख लिया है। एक्सचेंज मार्जिन 0.1% मतलब ये इंटरबैंक रेट है, ठीक है। And interest on outlay of fund 12%, sir ये क्या चक्कर है समझाऊँगा। The importer request और इंपोर्टर आया, और कब आया, 14 जून को आया, वो डेट में कहीं प्रॉब्लम है, 13-14 जून को आया और आकर बोला कि प्लीज एक्सटेंड कर दीजिए, और एक्सटेंड कब का कीजिए, 10 अगस्त के लिए एक्सटेंड कर दीजिए, 10 अगस्त के लिए एक्सटेंड कर दीजिए। काश पहले आ जाते, पर वो 13 जून को आया, that's it.
अब इसकी वजह से और आपको रेट्स को राउंडेड ऑफ करना point zero point double zero two five का, इसमें हमेशा राउंडेड ऑफ कर लिया करो, नहीं भी बोलता तो। और 10 जून को bank swap by selling spot and buying 1 month forward, ये क्या है सर? वो अब इसके लिए रिक्वायरमेंट बहुत सारी चीजें कि कैंसिलेशन चार्जेस क्या होगा या ये क्या होगा, तो पहले वन बाई वन बात करें क्या, वन बाई वन आराम से बात करें। सबसे पहला उसने मांगा क्या है? सबसे पहला मांगा उसने कैंसिलेशन चार्जेस। तो सर इसमें और क्वेश्चन कहाँ है, एक्चुअली वो क्वेश्चन हटा दिया मैंने क्योंकि मुझे धीरे धीरे बात करनी पड़ेगी। सर यहीं से बात करते ना, 10 तारीख से बात करते, 10 तारीख से ही बात करते, आराम से बात करते, ठीक है। उसने क्या मांगा वो बाद में कर लेंगे, पहले आराम से बात करते। चले, और ये आ गई 10 जून। 10 जून को क्या कस्टमर आया नहीं आया? समस्या कस्टमर नहीं आया, हम और कितने दिन इंतजार करेंगे? 3 दिन इंतजार आप करो, 3 दिन बैंक, ये बैंक बोल रही भाई 10 तारीख जैसी आई तो ये वाली बैंक जिससे हमने कवर कर रखा था वो फोन लगाना स्टार्ट करेगा कि भाई उसका क्या है हमको नहीं मालूम, आपका कस्टमर आ रहा है कि नहीं आ रहा मतलब नहीं है। बैंक ए आपने बोला था कि हमसे खरीदोगे 64.28 के हिसाब से आपको खरीदना पड़ेगा। बैंक बोलते ठीक है दे दो, क्या करें। और 1 लाख डॉलर हमने इससे खरीदा बैंक बी से 64.28 का। अच्छा, अब इस डॉलर को करे क्या, क्या करोगे, घर में थोड़ी रखोगे यार, कस्टमर आएगा कि नहीं आएगा भगवान ही मालिक है। तो इस डॉलर को हम कभी भी अपने पास नहीं रखते, हम किसी और को बेच देते। तो एक बैंक सी है, बोलते ठीक है हमको बेच दो। अच्छा तो सर ये बैंक बैंक सी को बेच रही है, यस। कौन सी रेट में बेच रही है सर? 10 जून को। रेट कौन सा सर? रेट स्पॉट ही तो आएगा, कौन सा वाला आएगा, ये वाला किया। सर ये बैंक बेच रही है, ये बैंक बेच रही है तो बेचने का रेट है 6। बेटे बात वो नहीं है, बात है यहाँ, यहाँ किसी एक को कस्टमर समझना पड़ेगा। एक बैंक दूसरी बैंक से खरीद रही है तो इनमें तो लड़ाई हो सकती है ना। एक कहेगी कि मैं बेच रही हूं तो मैं आस्क रेट, दूसरी कहेगी वाह मैं खरीद रही, तो बिड रेट, तो समस्या यही है। यहां आपको ये देखना पड़ेगा अटकी किसकी है यहाँ सर, अटकी इसकी है, जिसकी अटकी वो कस्टमर। प्रॉब्लम किसको है सर? प्रॉब्लम बैंक ए को है, तो बैंक ए कस्टमर हुआ, तो बैंक कहेगी रेट मेरे हिसाब से डिसाइड होगा। बोले ठीक है भाई बताओ, स्पॉट ये दिख रहा है स्पॉट, और बोले सर ये भी तो जून का रेट, ये भी तो जुलाई। बेटे अभी की बात करो स्पॉट 10 जून का, 10 जून का 62 पॉइंट। बोले मेरी, मैं अपने हिसाब से बात करूंगी, अब मैं तो खरीद रही हूं, मैं खरीद रही हूं तो मैं कौन सा वाला रेट लूंगा, 63.8000।
सारी ट्रांजेक्शन बता रहा हूँ क्या हो रहा है। यहाँ से हमें खरीदना पड़ा, क्यों, मजबूरी थी, और फिर हमको यहाँ बेचना पड़ा क्योंकि हम अपने पास रख नहीं सकते डॉलर, तो दूसरी बैंक का जो भी खरीदने का रेट है उस पर। अब हुआ क्या, इसमें टाइम लगेगा यार ये कॉन्सेप्ट समझा, ठीक है। अब हुआ क्या सर, हुआ ये कि बाई चांस कस्टमर आ गया तो टेंशन भी तो ये बैंक का और एक टेंशन है यार, ये तो फंस गया बुरे से। अगर कस्टमर आ गया तो आने वाले दिनों में, तीन दिन में तो आ ही सकता है ना, फिर क्या करोगे, फिर कहाँ से लाओगे डॉलर? तो यार इसी बैंक से बोलते सुनो ना बैंक, बैंक से एक बात बताऊं, अब मैं आपसे फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करना चाहता हूँ। फिर फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, धोखा मिला है यहाँ पर, क्या करे, कस्टमर ने धोखा दिया, हो सकता फिर धोखा दे दे, पर फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं, क्योंकि तीन दिन में इधर दो दिन में कस्टमर आ गए, कहाँ से लाओगे डॉलर, फिर तो फंसोगे ना, फिर तो उस समय जो भी रेट है खरीदना पड़ेगा। तो चलो ना अभी फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर लेते। हमने फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट किया इस बैंक के साथ कि बैंक आने वाले दिनों में हमारा कस्टमर आ सकता है, तो क्या आप बता सकते हो हम आपके साथ फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर? बोले हाँ, हमारे लिए जून के लिए रेट अवेलेबल है, फॉरवर्ड रेट। सर ये जून एंड का हो सकता है कि जून एंड का हो सकता है, मान लेते हैं जून के लिए अवेलेबल है। तो बोले हम पर रेट मैं अपने हिसाब से डिसाइड करूंगा। बोले ठीक है ना, बोले हम आपको बेच देंगे इस रेट पे sixty three point nine five double zero, यहाँ तक ठीक है। बैंक ने बेचा sixty three point eight double zero, इसको बोला जाता है किस रेट पे बेचा, स्पॉट, और इस रेट पे इसको कौन सा बोलते हैं, फॉरवर्ड। यहां क्या किया, सेल, स्पॉट सेल और फॉरवर्ड बाय। हालांकि यहां लिखा भी है पर ठीक है, एक्चुअल में नहीं भी लिखा तो, तो यही करते हैं। हो गया टेंशन खत्म। अब इसका पूरी तरह से टेंशन खत्म हो गया। हालांकि इसको स्वैप बोला जाता है, sell buy swap, sell buy swap. ठीक है सर, आगे चले। यस, रिवीजन हो रहा है, प्लीज बहुत ज्यादा कॉन्सेप्ट पे मत जाना यार। फाइनल फाइनल फाइनल, अब इसका टेंशन खत्म, कस्टमर आएगा तो देख लेंगे। अब इसका क्या कहना है, ये जितना भी मेरा हो रहा है ना, जितना भी मैंने तामझाम किया है, ये सब के सब मैं कस्टमर को आ जाने तो उससे वसूल करूंगा। मैं जानता हूं इन सब घटनाओं में मेरा बड़ा सारा लॉस हुआ है, पर मैं करूंगा तो कस्टमर से, और मैं कस्टमर का ही वेट कर रहा हूं, आएगा आज नहीं तो मैं तो ऑटोमेटिक कैंसिल करूंगा और पैसे वसूल करूंगा। और अब हम इंतजार कर रहे हैं तीन दिन, तीन दिन, तीन दिन, और ये हो गया तीन। अब तो कैंसिल करेंगे, कुछ छोड़ेगा नहीं। अब आ जाओ कस्टमर, या हम कस्टमर के घर पहुंच जाएंगे, पर कस्टमर आया है, यहाँ गलती से चौदह, अ, फोर्टीन लिखा हुआ है, थर्टीन होना चाहिए, पर ठीक है थर्टीन फोर्टीन में एक ही मान के चल रहा हूँ, ठीक। मैंने कहा आ जाओ भाई कस्टमर, कस्टमर आया, मैंने कहा पहले तो कैंसिल कर देते।
कैंसिलेशन जैसे चल रहा था वैसे चलेगा। बताओ बैंक का क्या था? सर बैंक का था सेलिंग, तो ये आ गया सेलिंग रेट ऑफ बैंक, और ये उसको काटोगे बाइंग रेट ऑफ रेट किस डेट के होगे? इसी डेट के। ये तो मैंने आपको पहले, जिस दिन कॉन्ट्रैक्ट ऑटोमेटिक कैंसिल हो रहा, कैंसिल यहाँ थोड़ी नहीं हुआ कॉन्ट्रैक्ट, कैंसिल तो यहाँ हुआ। तो सर आप तो बोल रहे थे दोनों रेट एक दिन, ये तो दस जून का बेटे, यहाँ का प्रोविजन थोड़ा सा अलग है, ठीक। तो ठीक है सर, तो एक तो रेट हो ये हो गया, इसको कौन सा रेट बोल रहे हैं हम? सेलिंग रेट, और इसको रेट कौन सा बोल रहे हैं? बाइंग रेट, या इसी का नाम होता है कैंसिलेशन रेट। अगर क्वेश्चन एग्जाम में आता कैंसिलेशन रेट बताओ तो कैंसिलेशन रेट ये होगा, पर इसमें ये तो बिड रेट है, तो इसमें क्या करना पड़ेगा? मार्जिन माइनस करना पड़ेगा। Sixty three point six eight double zero minus point one percent, तो सर ये आ गया sixty three point six one six three. Last वाला पच्चीस के पास है कि पचास के पास है कि पचहत्तर के पास है? सर पचहत्तर के पास है, तो सिक्स वन सेवन फाइव आ जाएगा। इसी का नाम क्या रहेगा? Cancellation rate. Sixty three point six one, पहली रिक्वायरमेंट वही थी कि कैंसिलेशन रेट निकालिए sixty three point six one seven five, ठीक है। दूसरा कैंसिलेशन चार्जेस निकालिए। कैंसिलेशन चार्जेस बैंक का ये सेलिंग रेट और वो बाइंग रेट, उन दोनों के बीच का difference, selling rate buying rate जो भी डिफरेंस है, बैंक को गेन हो गया दो लाख डॉलर है, तो ये इसका नाम है कैंसिलेशन चार्जेस, ठीक है जी। कस्टमर खुश, बोले ठीक है कैंसिलेशन चार्जेस, बोले नहीं अब पिक्चर शुरू हुई। अब सुनो कस्टमर, कैंसिलेशन चार्जेस वो तो दोगे ही दोगे, अब मैं आपसे बहुत कुछ वसूल करने वाला हूं। बोले क्या वसूल करने वाला? मुझे दे दो स्वैप लॉस, मतलब स्वैप लॉस बना। बोले आप नहीं आए थे तो मालूम है दस तारीख को क्या घटनाएं घटित हुई? बोले क्या हुई है? बोले देखो मैंने क्या किया, मैंने इस बैंक के साथ कुछ किया और ये डिफरेंस दिख रहा है आपको, मैंने बेचा sixty three point eight zero में, मजबूरी थी आपकी वजह से, और आप ये भी आपकी वजह से मैंने खरीदा sixty three point nine five के हिसाब से, सिर्फ ये आपकी वजह से लॉस हो रहा है, तो भाई आप वो भी पैसा दीजिए, क्योंकि आप टाइम पे आ जाते तो प्रॉब्लम नहीं होती। इसको बोला जाता है स्वैप लॉस। स्वैप लॉस तो sixty three point eight जब बेचा और खरीद, बेचा है आ, सस्ते में और खरीदा है महंगे में, तो मेरा स्वैप लॉस हुआ और वो आपको देना पड़ेगा। स्वैप गेन भी हो सकता था, अगर स्वैप गेन होता तो फिर हम वो कस्टमर को नहीं देते। बात समझ रहे हैं? स्वैप लॉस बोला जाता है। सर लॉजिक के साथ वो अभी यहाँ नहीं समझा सकता, अभी जो चीज है, है उसे सीधा सीधा कर।
तो स्वैप लॉस 10 जून को बैंक ने सेल किया था स्पॉट और बाई किया था फॉरवर्ड, तो 63 सेल किया था, बाई किया था तो लॉस हो रहा है, और 2 लाख तो तीस हजार का स्वैप लॉस हो रहा है, तो 30,000 आपको देने पड़ेंगे। इट मीन्स कस्टमर आपको 1,56,000 ये भी देने पड़ेंगे और स्वैप लॉस का आपको 30,000 ये भी देना पड़ेगा। यहां तक ठीक है? यस सर। कस्टमर ने कहा ठीक है भाई, और कुछ है क्या? बोले और एक चीज है। अब क्या रह गया? बोले देखो साहब ऐसा है, जब आप नहीं आए थे, हमने कहा ठीक, तो आपने पैसे तो दिए नहीं थे, तो सुनो मैंने जब यहां इस बैंक से खरीदा तो मैंने पैसे दिए थे 1 लाख इंटू ये मेरा है कैश आउटफ्लो, कैश आउटफ्लो, और मैंने यहां से डॉलर खरीदा, यहां ये डॉलर आया तो मुझे आज 10 जून को आप, मैं क्या सोचा था सुनो मैं बता रहा हूं कस्टमर को कि आप पैसे दोगे वो पैसा मैं इसको दे दूंगा, मेरा टेंशन खत्म हो जाएगा। हो क्या गया, आप तो आए नहीं, ये अड़ गई, ये बैंक बोलते नहीं मुझे पैसा चाहिए, तो मुझे अपने जेब के पैसे देने पड़े 1 lakh into sixty four point two eight. Customer कहेगा भैया सुनो, वो जो डॉलर आपने खरीदे अपने जेब के पैसे दिए, वो अपने कहाँ दिए, आपने उन डॉलर को तो बेच भी दिया ना। बोले हाँ बेचा भी ना भाई, मैं कब मना कर रहा हूं, 1 लाख इंटू इतने में बेच दिया तो भी तो एक्स्ट्रा पैसा लगा। देखो 1 लाख इंटू सिक्सटी फोर पॉइंट, ये पैसा मेरे जेब से गया, ये पैसा आ गया तो भी तो एक्स्ट्रा पैसा लगा, और उस एक्स्ट्रा पैसे पे आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा 12%। कितने दिनों का? 3 दिनों का। और चाहो तो आप डिवाइडेड बाय 3, इट मींस इसको बोला जाता है interest on outlay of fund. वही मैंने काम किया। 10 जून को 2 लाख खरीदा था तो कैश आउटफ्लो है, और उसको स्पॉट रेट पे बेचा था तो नेट कैश आउटफ्लो आ रहा मेरा 96,000, और 96,000 पे 12%, आप यहाँ 365 भी कर सकते थे, मैंने 360 के हिसाब से कैलकुलेट किया। 96 रुपीज ये इंटरेस्ट भी आपको देना पड़ेगा। बैंक का कहना 96 रुपए के लिए। अच्छा अच्छा, बैंक का ये कहना भगवान ना करे अगर ये होता 82 तो फिर क्या करते, फिर तो आपका इनफ्लो होता ना, तो बोले फिर मैं क्यों देता, फिर मैं इंटरेस्ट नहीं देता आपको। बैंक का सी-, आप लेट आए सब आपकी वजह से, जो लॉस आपकी वजह से वो आपको देना। तो फाइनली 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 बैंक से हम वसूल करेंगे, कितना कितना वसूल करेंगे, 156,500, थर्टी थाउजेंड बैंक वसूल करेगा कस्टमर से, स्वैप लॉस का थर्टी थाउजेंड और इंटरेस्ट ऑन नाइन्टी सिक्स इतना पैसे वसूल किया जाएगा। आप प्लीज इतना पैसे, इसको बोला जाता है टोटल कॉस्ट, टोटल कॉस्ट, ठीक है। और वो जो स्वैप लॉस है और इंटरेस्ट ऑन आउटले आपसे अलग-अलग चीजें पूछेगा। पहले पूछेगा कैंसलेशन रेट, दूसरा पूछेगा कैंसलेशन चार्जेस, तीसरा पूछेगा स्वैप लॉस, चौथा क्या पूछेगा हमसे interest on outlay of fund, total cost. यहां तक दिक्कत है? यहां तक प्लीज इतना पैसा ले आओ यार, बात खत्म कीजिए, ठीक है। बस आपको ये समझना पड़ेगा यार, इस डायग्राम से समझने की कोशिश करो क्या क्या आएगा। अगर स्वैप लॉस आएगा तो ये इन दोनों के बीच का डिफरेंस, और इंटरेस्ट ऑन आउटले फंड आएगा तो ये इन दोनों के बीच का डिफरेंस, बस और कुछ नहीं है, और कुछ नहीं है। और मैं फिर से बोल रहा हूं, इंटरेस्ट ऑन इनफ्लो होता तो हम कंसिडर ही नहीं करते। बैंक कस्टमर ने पैसे दे दिए जितना लग रहा था, बोले सुनो लेकिन एक बात, अब यहां समस्या है सुनना, एमटीपी का क्वेश्चन है आया हुआ है, बोले पर मुझे ऐसे, मैं कब बोल रहा हूं कि मुझे डॉलर नहीं चाहिए, मुझे चाहिए डॉलर चाहिए, पर आज नहीं चाहिए, मुझे दस अगस्त को चाहिए। मैंने कहा आप नया कॉन्ट्रैक्ट बुक करो, अगस्त का रेट, तो बोलो यहाँ ये देखो अगस्त, ये जो रेट दे रखे मैं इस मान के चला हूँ लास्ट लास्ट के दे रखोगे, मतलब, मतलब सर लास्ट का मतलब अगस्त, दस अगस्त को चाहिए। मैंने कहा यहाँ ढूंढो कहाँ, ये वाले रेट हमारे काम के नहीं है, कुछ बच्चे यहाँ का रेट ले, मैं तो यहाँ खड़ा हूं ना आज ते-, तेरह जून को खड़ा हूं, तो तेरह जून को देखूंगा रेट है क्या, रेट है क्या, रेट है क्या, कौन से डेट का देखूंगा, अगस्त का, और अगस्त तो ये है, तो अगस्त का रेट तो ये है, अगस्त का रेट ये है ना, हाँ बोलो, हाँ सर, सर ये लास्ट है ना अगस्त का, अब यहाँ कुछ दिया नहीं है तो मैं कहता हूँ नियरेस्ट, नियरेस्ट अगस्त हो गया, नियरेस्ट का समझ रहे हो ना, हाँ सर नियरेस्ट मतलब अगस्त का रेट लेना है, वैसे दस अगस्त का लेना है, ये कौन से अगस्त का है ये नहीं मालूम, पर हम सितंबर का क्यों लेंगे, हम तो दस अगस्त का चाहिए ना, तो अगस्त का रेट ले रहा हूं मैं, अगस्त का रेट। अब कौन सा रेट, बोले एक्चुअल में बैंक बेचने वाला था तो बेचने का रेट है sixty four point two five double zero, plus इसमें क्या करना पड़ेगा, मार्जिन, मार्जिन ऐड किया तो यह आ गया सिक्सटी, ये फोर टू, और फोर टू किसके पास है, फाइव जीरो के पास है, तो न्यू फॉरवर्ड रेट आएगा sixty four point three one five zero. ठीक है, पूरा एमटीपी में जो क्वेश्चन आया था, एमटीपी में क्या गलती हो रही है सुनो। एमटीपी में भाई साहब यहाँ उन्होंने डेट लिखा है फर्स्ट फेब और यहाँ जो डेट लिखा है यहाँ फिफ्टीन फेब, मतलब एमटी, इस बार के एमटीपी की बात कर रहा हूं, उस उन्होंने जो क्वेश्चन डाल रखा वो पुराने जो क्वेश्चन चल रहे हैं ना उसके हिसाब से क्वेश्चन डाल रखा है, जिसमें पंद्रह दिन बाद कैंसिलेशन होता था। उसका इफेक्ट कहाँ पड़ेगा? इफेक्ट इधर कहीं नहीं पड़ना, इफेक्ट कहाँ पड़ेगा? इफेक्ट बस एक ही जगह पड़ेगा और वहां यहां जो आएगा वो पंद्रह दिन का आ जाएगा बस, बाकी और कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
एक तो ये है, ठीक है, मैं बताऊं उस क्वेश्चन की बात कर रहा हूं, इसमें पंद्रह मत कर देना, इसमें तीन दिन बात है तो तीन दिन की बात करें, पता नहीं पुराने जमाने का क्वेश्चन क्यों दे दिया, पर दे दिया तो करेंगे। दूसरी जो समस्या आ रही है बच्चों के डाउट्स जो आए हैं वो ऐसे आए हैं, जो नया कॉन्ट्रैक्ट है उन्होंने दस अगस्त की जगह, मतलब मान लो ये रेट कौन सा है, अच्छा यहीं से बता देता हूँ, वो दस अगस्त की जगह लिखता एक सितंबर कि हमको एक्सटेंड करना एक फर्स्ट सितंबर के लिए, तो रेट कौन सा आता, फर्स्ट सितंबर के लिए सितंबर का रेट आता कि अगस्त का रेट आता, और उन्होंने कौन सा वाला रेट लिया मालूम है, अगस्त का ले रखा, फर्स्ट सितंबर शब्द लिखा हुआ, फर्स्ट सितंबर, तो सितंबर का लेना चाहिए कि अगस्त का, जो भी नियरेस्ट है, तो सर सितंबर का लो ना, सितंबर में क्या दिक्कत, उन्होंने अगस्त का रेट लेकर रखा है। मान के चलो कि इकतीस अगस्त का रेट, ये जो रेट है ये क्लोजिंग है इकतीस अगस्त का, लॉजिकली नहीं लग रहा है, अगर साफ साफ लिखा सितंबर तो सितंबर का रेट उठा लेना चाहिए, पर फर्स्ट सितंबर शब्द लिखा फर्स्ट सितंबर, इसलिए उन्होंने मालूम है कौन सा रेट ले रखा है, अगस्त का रेट ले रखा। बस करना वही जो एमटीपी में है, बस वो उस पर थोड़ा ध्यान दे देना, बाकी और ठीक है जी। बहुत टाइम लग गया इसमें, क्या कर लो, एक और चीज करवाना है इस टॉपिक में, उसका नाम है अर्ली डिलीवरी, वो भी करवा देता हूँ, टेंशन कर लेना, इस पर प्रैक्टिस एमटीपी में आया हुआ है। अर्ली डिलीवरी क्या लिखा है इस पे नहीं जा रहा हूँ मैं, इस पे जा रहा हूँ, सिंपल क्वेश्चन है, ज्यादा कुछ है नहीं। अर्ली डिलीवरी का एग्जाम में आया था नवंबर दो हज़ार अठारह में, वो वाला क्वेश्चन उठा के रखा हूँ आपके लिए, ठीक है। एक बार पढ़े खत्म करते हाँ जी, पढ़ो क्वेश्चन, डायग्राम तो मैंने ऑलरेडी बना के रखा है, पढ़ रहा हूँ सर। On उन्नीस June bank A entered into forward contract with a customer. Bank ने कहा हम सेल करेंगे, क्यों सेल करेंगे, ये है हमारा कस्टमर, इसको लग रहा है सात हजार डॉलर लग रहा होगा, तभी बैंक बोल रहा है कि ठीक है हम सात हजार डॉलर सेल करेंगे। और बैंक ने बात किया है कितने के हिसाब से सेल करेंगे, फोर्टी सिक्स, अच्छा बैंक ये वाला बैंक नहीं है, सॉरी ये वाला मेन बैंक तो ये है, गड़बड़ हो जाता है, ये वाला बैंक है। कितने के हिसाब से फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट बुक हो गया, forty six point six seven के हिसाब से। कौन सी डेट के लिए बात हुई है, डिलीवरी कब देना, बीस मार्च को, कवर तो करना पड़ेगा, कवर किया है, चाहे बोले ना बोले हम मान के चलेंगे कि कवर हुआ। और कवर कितने में हुआ, हुआ forty six point six five five किसी और बैंक से, हालांकि डेट उन्नीस मार्च लिखी हुई है, बोले हम एक दिन पहले उधर से कॉन्ट्रैक्ट किया कि बीस मार्च को हम इसको दे देंगे, बात खत्म, इसका टेंशन खत्म। उन्नीस मार्च को आएगा डॉलर सात हजार इतने के हिसाब से, और हम इसको ट्रांसफर कर देंगे बीस मार्च को, दिक्कत खत्म। और ये है आज की डेट।
और हम कब का इंतजार करेंगे? हम इंतजार कर रहे हैं 19 मार्च का। 19 मार्च को कस्टमर, बैंक हूँ, हम बोल रहा हूँ मैं बैंक हूँ, 19 मार्च को कस्टमर आएगा, आएगा कस्टमर भाई 19 फेब को ही आ गया। बोलता सुनो ना बैंक, मुझे जो डॉलर चाहिए था ना 19 मार्च को, एक महीने पहले ही आ गया, बोले अभी दे दो। मैंने कहा यार ये तो गलत बात है, अर्ली डिलीवरी के पहले बहुत अलग कॉन्सेप्ट थे। अभी सिंपल सी बात समझना, एक बात समझना, फडाई का रूल बोलता है आपने अगर बुकिंग कर रखा है 46.67 के हिसाब से, तो कस्टमर अगर पहले भी आ जाता है तो डजेंट मैटर, आपको 46.67 के हिसाब से बेचना ही पड़ेगा कस्टमर। जो रेट बुक हो गया है, अगर कस्टमर पहले डिलीवरी चाहता है तो भी कोई दिक्कत नहीं, आप 40, आप पहले भी डिलीवरी मांगने के लिए आता है तो जो रेट पे बात हो चुकी है उस रेट पे आपको कस्टमर को देना ही है। उसकी वजह से क्या हो सकता है जरा सोचो। 19 फेब को ये फंस गया, ये गया इस बैंक के पास। बैंक बैंक सुनो ना यार, मैंने सात हजार डॉलर इस रेट पे खरीदा। बोले नहीं वो तो आपने 19 मार्च की बात किया था, आप 19 फेब को आ नहीं सकते। तो सर बैंक के लिए अलग प्रोविजन, कस्टमर क्या कर लूं मैं, इसमें मजबूर हूं। आप यहाँ ज्यादा लॉजिक मत करे तो करे क्या बैंक, एक ही ऑप्शन बचा, कहीं और से खरीदो, और क्या करेंगे। 19 फेब को फंस गए ना आप, ये बैंक देगी, ये मना नहीं कर रही है, पर ये 19 मार्च जो डेट है उस डेट पर ही देगी। ये भाई सब फंस गए, ये बैंक फंसी तो कहां से खरीदे, किसी और बैंक से, इस बैंक के पास गए। और सुनो, बैंक बैंक के साथ जो घटनाएं होती है वो उसमें मार्जिन का एडजस्टमेंट नहीं होता। मैं पिछले क्वेश्चन में मुझे बताना चाहिए था, मैं नहीं बता पाया, पर मैं मान के चल रहा हूं कि आपको पता है, ठीक। फंस गया, हाँ सर, क्या करे, कहीं और से खरीदो। पर ये बैंक बोल रही कि भाई रेट मेरे चले गए, मैंने कहा आपके चले गए ना, प्रॉब्लम तो मेरा है। बोले ठीक है, बोले मैं बेचने वाला रेट लूंगी। मैंने कहा हाँ बेचने वाला, बोले 46.58, ठीक है। मैंने कहा 46.58 में खरीद के इसको दे दिया और इसी रेट पे देना पड़ेगा, बात हो चुकी, पढ़ाई रोल। लेकिन प्रॉब्लम अभी खत्म नहीं, प्रॉब्लम ये कल को ये जब डॉलर देगा एक महीने बाद, तो इस डॉलर को मैं करूंगा क्या? ये बैंक बोले मुझको बेच देना, चलो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं, और बोले मैं खरीद लूंगी 46.3550, दैट्स इट, आपका टेंशन खत्म। अर्ली डिलीवरी इसी को अब हिसाब किताब करें। एक तो क्या बोल रहा है बताओ, अमाउंट कस्टमर से कितना रिकवर करने वाले हो इन ट्रांजैक्शंस के हिसाब से, तो बात करते सात हजार डॉलर एक तो ये वसूल करोगे कितने के हिसाब से, जिस रेट पे बेचने की बात, ये तो हम कस्टमर से, और कस्टमर की वजह से जो मेरा ये लॉस हो रहा है वो भी वसूल करूँगा। कस्टमर वो तो दे, हाँ, चलो इतना पैसा, इतना पैसा तो सात हजार डॉलर का वसूल करूँगा, साथ में ये भी वसूल करूँगा। बोले क्या है? बोले इसको बोलते हैं हम स्वैप लॉस। बोले ठीक है बताओ कितना। बोले देखो इस बैंक से हमने खरीदा है 46.58 और हमने बेच दिया 46.3550। खरीदा है हमने महँगे में, बेचा है सस्ते में, तो ये आपको देना पड़ेगा 46.58 डिफरेंस इंटू सात हजार, इसको बोला जाता है स्वैप लॉस, ये आपको देना पड़ेगा 1575। और अगर बोलते स्वैप गेन होता तो, स्वैप गेन होता तो अभी स्वैप लॉस हो रहा तो आप हमसे वसूल करोगे बैंक, स्वैप गेन होता तो, स्वैप गेन होता तो, अगर गेन होता तो मैं आपको ट्रांसफर भी करता उतना पैसा। एक बात समझ में आ गई, ओवरड्यू में क्या होता था, ओवरड्यू में स्वैप लॉस होता था तो हम कस्टमर से वसूल करते थे, पर स्वैप गेन होता था तो हम नहीं देते थे। लेकिन अर्ली डिलीवरी में भी वही चीज है, पर स्वैप लॉस होता था तो हम कस्टमर से वसूल करेंगे, और अगर स्वैप गेन होता तो हम उसको वापस देंगे। ठीक, ये भी मैंने लिख दिया है। ठीक है, अब interest on outlay of fund, हमने कहा अब ये क्या चक्कर है, तो सुनो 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 सुनना मैं क्या बोल रहा हूँ। Interest on outlay of fund है क्या चक्कर, तो बोले अब सुनो, मैं जल्दी आया, बोले ठीक है, मैं जल्दी आया तो मैंने क्या किया, मैंने पैसे दे दिया था आपको, पैसे दे दिया था ना, हाँ कितना, 46.67, और मैंने कहा मुझे कहीं और से खरीदना पड़ा और यहाँ से खरीदना पड़ा 46 पॉइंट, मैंने क्या किया, मैंने 46.58 के हिसाब से खरीदा, खरीदा तो मेरा पैसा गया, जल्दी चला गया ना भाई, हाँ, और, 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 और मैंने आपको 46 मतलब आपने कितना दिया, जरा हिसाब किताब कर लेते। अब सुनो मैं और कस्टमर से वसूल करने का क्या सोच रहा हूं, मैंने कहा आप जल्दी आए, आपने पैसे दिए, पर सुनो आपकी वजह से आपने क्या पैसे दिए उसका, आपकी वजह से मेरे पास पैसा गया, मुझे डॉलर खरीदना पड़ा कहीं और से, तो मेरे कैश आउटफ्लो है सात हजार इंटू फोर्टी सिक्स पॉइंट फाइव, मेरा कैश आउटफ्लो है। पर बोलता मैंने तो पैसे दिया, मैंने कहा आपने तो कम दिए ना, आपने दिए सात हजार इंटू फोर्टी, तो इसका जो डिफरेंस है उसका इंटरेस्ट भी आपको देना पड़ेगा एक महीने का। कस्टमर कह रहा है सुनो सुनो सुनो, फिर से बोलो क्या बोला, मैंने कहा देखो मेरे पास से पैसा गया सात हजार into forty six point five eight, बोले ठीक, और मैंने कहा आपने दिया, वो बोले मैंने तो ज्यादा दिया, अब इंटरेस्ट मैं नहीं दूँगा, आप दोगे मुझे एक महीने का। अब की बार interest on outlay outlay of fund नहीं, इस बार तो interest on inflow of fund हो गया। अब की बार आप दोगे, हाँ यहाँ देना पड़ेगा, बैंक को देना पड़ेगा, और ऑटोमेटिक कैंसिलेशन में नहीं देते। ये बात यहाँ भी समझ, समझनी की। ये पैसा आउटफ्लो है, ये पैसा इनफ्लो है, छह सौ तीस रुपए, छह सौ तीस रुपए का बारह परसेंट एक छह रुपए तीस पैसे, this is interest on inflow है फंड। तो अब हम कस्टमर से क्या वसूल करेंगे? एक तो ये पैसा सात हजार डॉलर बेचा और एक स्वैप लॉस वसूल करेंगे, और इसमें से हमने कहा ठीक है भाई छह रुपया तीस पैसे रख ले, क्या याद करेगा, ठीक है। टोटल मिलाकर हम कस्टमर से इतना पैसा वसूल करेंगे। ये अर्ली डिलीवरी का कॉन्सेप्ट है, एक जमाने से क्वेश्चन आया नहीं है अर्ली डिलीवरी। कैंसिलेशन खत्म, बहुत लंबा गया यार, अनएक्सपेक्टेड, जितनी उम्मीद थी तो भी मैं, अब मेरा दिल क्या बोल रहा, मैं अपने दिल की बात करूं तो मैं समझा नहीं पाया, मुझे और ज्यादा समझाना चाहिए था, पर रिवीजन चल रहा मैं भूल गया था, सॉरी, ये तो मैं ऑलरेडी आपको समझा दिया, मैं तो भूल गया हूँ। तो चले खत्म हो गया कॉन्सेप्ट, कैंसिलेशन खत्म। अब बचा हुआ एक एक क्वेश्चन है वो खत्म करते जितना भी टाइम है, ठीक है जी। चलो जी कैंसिलेशन खत्म हमारा। कितना अच्छा लग रहा है यार कि चैप्टर फॉरेक्स खत्म हो गया, सीरियसली खत्म हो गया, कुछ नहीं बचा। अगर मैं कहूँ इसके बाद के क्वेश्चन नहीं भी करवाऊं तो भी चल जाएगा कि यस। तो अब कर रहे हैं पॉइंट नंबर एट, नाम है foreign currency account, nostro account, vostro account, loro account. Sir ये क्या चीज़ है? ये काम की चीज़ नहीं है। नोस्ट्रो अकाउंट काम की चीज़ है। नोस्ट्रो अकाउंट में हमें दो चीज़ें बनानी है, तो कैश पोजीशन और एक्सचेंज पोजीशन। सर मतलब बस यही मतलब समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। जैसे हम हैं इंडिया में और हम मतलब बैंक, और ये कोई कस्टमर है, और यूएस में कोई बैंक होगी जहां क्या चल रहा होगा, डॉलर चल रहा होगा। अब कोई कस्टमर आया और उस कस्टमर ने इंपोर्ट किया, तो सर सामने वाली पार्टी को हमें डॉलर देना है, डॉलर एक लाख। तो कैसे देते होगे एक्चुअल में? सर डॉलर खरीद लेंगे अस्सी के हिसाब से, मतलब अस्सी लाख रुपए का डॉलर खरीदेंगे इस बैंक से, तो इस बैंक को हम रुपया देंगे, क्या वो बदले में हमको डॉलर देगा? डॉलर बेचने का मतलब है क्या वो हमको डॉलर देगा इतना बड़ा अमाउंट, और फिर हम वो डॉलर किसको किसको पहुंचाएंगे? ऐसा नहीं, ये पैसे तो ले लेगा और पैसे ले लिया 80 लाख रुपए, और इस ये वाला है ना, ये इंडियन बैंक का यूएसए में एक अकाउंट होगा, अकाउंट बना होगा, जैसे करंट अकाउंट है ना वैसे करंट अकाउंट, और यहाँ उसने बड़े सारे डॉलर्स जमा करके रखा होगा। सपोज इसका 10 लाख डॉलर जमा है इस अकाउंट। जैसे ही पैसे आ जाता है, ये इंडिया वाला bank, Indian bank USA bank से बोलता है मेरे अकाउंट से इस पर्सन को दे देना, और इसके अकाउंट से माइनस हो जाता है डॉलर 1 लाख, तो टोटल इसके अकाउंट में कितना बच गया, डॉलर 9 लाख। और इस अकाउंट का नाम है नोस्ट्रो अकाउंट। हम्म, बहुत बड़ी पिक्चर बना रखा है मैंने इस क्वेश्चन पे, इस कॉन्सेप्ट पे, बहुत बड़ी पिक्चर, जरूरत नहीं सर ना। आप ना एक काम करो, जिनको डिटेल में पढ़ना है उसके लिए एटलीस्ट डिस्क्रिप्शन में वो कॉन्सेप्ट जो आपने समझाया है वो डाल देना कम से कम, पक्का इसी क्लास के डिस्क्रिप्शन में मैं फॉरेक्स की सारी चीजें डाल दूंगा, जो जो भी फॉरेक्स का वो डाल दिया, डाल दूंगा, ठीक है। एटलीस्ट इस क्लास में जो पढ़ाया है उसका डिटेल का लेक्चर मैं आपको डाल दूंगा। यहां तक बात समझ में आ रही है? अब सुनो और एक बात, इसके अलावा कभी-कभी हम कहते हैं कि हम इसको, इस पर्सन को हम बोलते हैं हम आपको 3 महीने बाद डॉलर देंगे, इंपॉर्टेंट है 3 महीने बाद। तो हम इस बैंक को रुपया देते नहीं है, इस बैंक से बोलते हैं चलो कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, और कॉन्ट्रैक्ट कौन सा, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, कि 3 महीने बाद हम आपको रुपया देंगे 80 लाख, और फिर आप इस बैंक को बोल देना कि डॉलर दे देना करके। यहां तक ठीक। कौन सा कॉन्ट्रैक्ट है, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट। सवाल यह है फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में क्या एक्चुअल में आज ही मेरे अकाउंट से डॉलर माइनस हो जाएंगे? आज नहीं होंगे, कब होंगे? 3 महीने बाद। पर यार हमको हिसाब तो रखना पड़ेगा कि पता लगा हमने बहुत सारे लोगों को डॉलर बेच, मैं बैंक हूं, मैंने बहुत सारे लोगों को डॉलर बेचने का कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, बहुत सारे लोगों को, और मेरे अकाउंट में उतना डॉलर ही नहीं है, चेक बाउंस हो जाएगा। तो हमको एक और एक हिसाब किताब रखना पड़ेगा जिसका नाम है पोजीशन, एक्सचेंज पोजीशन, जिसमें हमको ये रखना पड़ेगा कि यार हमने डॉलर बेचा है तो सोल्ड या शॉर्ट पोजीशन, हमने डॉलर खरीदा है, फॉरवर्ड खरीदा है तो डॉलर बाय, तो यहां सोल्ड करोगे तो माइनस। It means एक आइडिया तो रखना पड़ेगा कि 3 महीने बाद हमारा कम ना हो। एक्चुअल में भले इसमें नहीं हुआ है, इसमें कोई घटना घटित नहीं होगी मेरे करंट अकाउंट में, पर हम एक पोजीशन बना के रख लेंगे, ऐसा पोजीशन कि लास्ट में देखेंगे कि डॉलर हमारे पास एक्चुअल में पता लगा हमने बेचा बेचा बहुत सारे लोगों को बेच दिया, और किस पे बेचा, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, और फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट पे बेचने से यहां टोटल हमारा डॉलर बिक गया 11 लाख। मैं बैंक हूं, मैंने 11 लाख डॉलर बेच दिया, एक इंपोर्टर आए उसको भी बोल दिया 3 महीने बाद निकाल लेना, दूसरे को भी बोल दिया, तीसरे को भी बोल दिया, और पता लगा 10 लाख डॉलर ही है।
और हिसाब किताब रखना पड़ेगा ये वाला कि कितने लोगों को बेच दिया है, भले ही अभी कटा नहीं है अकाउंट से पर बेच तो दिया है। अब क्या करना पड़ेगा, अब इसमें आपको म-, पता लग गया कि भैया 11 लाख का दिक्कत है, तो इसमें आपको और मेंटेन करना पड़ेगा, कम से कम 1 लाख डॉलर और यहां ट्रांसफर करना। That's it. हमें दो चीजें बनानी होती है, एक का नाम होता है कैश पोजीशन कि मेरे अकाउंट में कितना है, और एक्सचेंज पोजीशन, अकाउंट में तो कुछ नहीं है पर प्लस या माइनस हुआ है कि नहीं, बस समझने की कोशिश करना आराम से। हालांकि यहां समझाना नहीं है, रिवीजन करवाना है। अगर मैंने किसी को आज के दिन ही पैसे लिया और डॉलर बेच दिया, मैंने कहा जाओ मेरे अकाउंट से डॉलर निकाल लेना, तो उसका जो इफेक्ट होगा वो मेरे कैश अकाउंट में भी होगा और मेरे पोजीशन पे भी होगा, क्योंकि आज ही मेरे यहां से भी माइनस हो जाएगा। और मेरा पोजीशन मैंने कहा मैंने 11 लाख था, अभी और 1 लाख और हो जाएगा और यहां 12 लाख हो जाएगा, दोनों जगह फर्क पड़ेगा। ठीक, ठीक है सर, ठीक है ना जी। ये सब चीजें हैं जो मुझे आपको समझाना है, बहुत डिटेल में तो नहीं समझाऊंगा, प्लस माइनस से समझेंगे, जैसे देखेंगे कि किसका इफेक्ट कहाँ होता है, एक बार आराम से समझे। क्वेश्चन नंबर 96 बस यही एक क्वेश्चन करवाऊंगा। इस कॉन्सेप्ट को इतने आसान तरीके से, इतने इजी कम समय में समझाना थोड़ा सा मुश्किल होता है, तो इसका मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डिटेल वीडियो जिसमें मैंने कॉन्सेप्ट के साथ बारीकियां समझाया है वो आप देख लीजिएगा। और जिन्होंने रिवीजन करना है बस उसके लिए तो कोई दिक्कत नहीं होगी। You as a dealer in foreign exchange you have the following position. Balance in nostro account, nostro का मतलब होता है कैश अकाउंट, ये मेरा कैश अकाउंट और कैश अकाउंट में मेरा क्रेडिट बैलेंस है। अगर आपका किसी बैंक अकाउंट में करंट अकाउंट क्रेडिट बैलेंस है मतलब आपका पैसा जमा है सर, यस, और मेरा कितना पैसा जमा है 1 लाख, तो मैंने इसको प्लस करके लिख दिया ताकि दिक्कत ना हो। साथ में ओवरबॉट पोजीशन है, ओवरबॉट का मतलब है सर हमारे पास एक्स्ट्रा है, हमारा लॉन्ग पोजीशन है, यस, 50,000 मैंने पास ओवरबॉट पोजीशन है, मतलब, मतलब ये हुआ कि फॉरवर्ड, मैं फॉरवर्ड की बात कर रहा हूँ, बहुत सारे लोग आए जिन्होंने मुझसे ये कहा कि हम आपको डॉलर बेच देंगे, हम आपको एक फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट हो गया, तो मुझे अंदाजा हो गया है कि 3 महीने बाद मेरे अकाउंट में 50,000, क्योंकि मैंने खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट कर रखा अपने कस्टमर से, वो मैं उन्हें 3 महीने रुपया देते जाऊंगा और मेरे अकाउंट में डॉलर प्लस होते जाएगा। It means, लेकिन ये अभी प्लस नहीं हुआ है, इसलिए मैंने इसको पोजीशन में लिख रखी 50,000 डॉलर आज प्लस हुए कि फ्यूचर में प्लस होने वाले हैं, फ्यूचर में प्लस होने वाले हैं। 50,000 अनुमान लगा लिया कि 50,000 तो आएगा आएगा फ्यूचर में, ठीक है। परचेस, अब ये ट्रांजेक्शन जो है ना ये समझना पड़ेगा क्या लिखा है। लिखा purchase a bill on Zurich 80,000। Sir ये क्या चीज और इसका क्या फर्क पड़ेगा? बिल्स रिसीवेबल समझते हो? हाँ सर।
यूएस का कोई पर्सन और ये मेरा कस्टमर इंडिया, उसने एक्सपोर्ट किया तो उसको डॉलर मिलने वाला हुआ। डॉलर मिलने की अपेक्षा उन्होंने कहा तीन महीने बाद, फिर से समझना, इस पर्सन ने, मैं बैंक, मेरे सामने कोई पर्सन आया हुआ है, बोले मैंने ना, मैंने एक्सपोर्ट किया था, मैंने कहा यार डॉलर मिल गया होगा आपको, बोले डॉलर नहीं मिला, एक बिल्स मिला है। मैंने कहा ठीक है, और इस बिल्स को जैसे डिस्काउंटिंग कराओगे तब डॉलर मिलेगा। It means उसने कहा तीन महीने बाद करवा लेना, तो मैंने कहा बिल्स, बोले बिल्स एक काम करो अभी आप रख लीजिए, मैंने रख लिया, बदले में मुझे रुपया दे दो, मैंने वो भी दे दिया। और मैंने कहा मेरे अकाउंट में डॉलर, बोले डॉलर तीन महीने बाद सामने वाला पर्सन आपके अकाउंट में डॉलर दे, डाल देगा, ये बिल्स वहां पहुंचा दीजिए। It means मैंने इनडायरेक्टली डॉलर ही तो परचेज किया, हालांकि ये अभी अकाउंट में प्लस नहीं होगा, बाद में होगा, पर अभी बाद में होगा ना, मेरा पोजीशन तो लॉन्ग हो गया। हाँ सर, मेरे अकाउंट में यहां क्या है, मेरे अकाउंट में डॉलर आ जाएगा, ठीक है। बिल, बिल का मतलब बिल से बेसी। यहां तक बात समझ में। इसका इफेक्ट कहां होगा, सिर्फ पोजीशन पे होगा, कैश में तो अभी नहीं आएगा, कैश में तो बाद में आएगा। अब सोल्ड फॉरवर्ड टीटी, टीटी मतलब टेलीग्राफ, फॉरवर्ड, फॉरवर्ड में मैंने सेल किया, सोचिए थोड़ा सा, तो फॉरवर्ड में सेल किया मतलब आपने सामने वाले से कहा कि मैं आपको डॉलर दे दूंगा, सामने वाले को जरूरत है डॉलर दे दूंगा, अभी नहीं दूंगा, फ्यूचर में आपको डॉलर मिल जाएगा, फ्यूचर में आपको किसी को देना है ना, फ्यूचर में आप पैसे लेके आना, मैं आपको डॉलर दे दूंगा। डॉलर दे दूंगा मतलब उस अकाउंट से कम हो जाएगा, लेकिन अभी कम होगा कि नहीं, फ्यूचर में कम होगा, पर कम तो होगा। तो ये मेरा कौन सा पोजीशन हो जाएगा, शॉर्ट पोजीशन। यहां फर्क पड़ेगा कि यहां फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। Forward purchase contract cancel, contract cancel. अब जरा सोचते, मैंने किसी से बोला था मैं आपके पास डॉलर आएगा ना, मैं आपसे परचेस कर लूंगा, अभी नहीं बाद में। क्या हुआ होगा सर, प्लस कर दिया होगा आपने, बाद में प्लस हो जाएगा ना आपके अकाउंट में डॉलर, पर सामने वाले ने कहा कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल, तो वापस मुझे रिवर्स मारना पड़ेगा, माइनस कर दिया मैंने, ठीक है, इधर कोई फर्क नहीं पड़ा अभी तक। रेमिटेड बाय टीटी, ये इंपॉर्टेंट है, आज की आज में ट्रांजेक्शन हो रहा है। रेमिटेंस का मतलब भेजना, सर, सर भेजने का मतलब बेचना, मैंने बेच दिया डॉलर, बेच दिया, बेचा क्यों होगा? तो सामने वाला आया होगा, कहेगा मुझको डॉलर, ये पैसे पकड़ो, पैसा आया मेरे पास, कैश आया, रुपया, रुपया से मतलब, पर बदले में मुझे क्या देना पड़ा, डॉलर। मैंने उधर फोन लगाया कि डॉलर दे दो, डॉलर दे दो, जैसे ही बोला तो यहां से माइनस करना पड़ेगा और यहां से तो माइनस होने वाला है, मतलब इसका इफेक्ट दो जगह पड़ेगा, मुझे रियल पोजीशन पता करना तो इफेक्ट दो जगह, ठीक।
ड्राफ्ट ऑन जूरी कैंसिल्ड, अब इसका इफेक्ट क्या है sir? Draft, draft DD, demand draft, कोई आया उसको फॉरेन में एडमिशन लेना है मान लो किसी कॉलेज में, उसने डीडी बनवाया, डीडी बनवाया मतलब डीडी मतलब सर उसने पैसे दिए होगा रुपया, बदले में मैंने डीडी इश्यू किया होगा, मैंने कहा ये डीडी वहाँ कॉलेज जाके लगा देना तो वो मेरे अकाउंट से डॉलर काट लेंगे, कम कर देंगे। अभी मैंने डीडी इश्यू किया ही था एक ही दिन, अभी मेरे अकाउंट से डॉलर कम नहीं हुए थे, डीडी इश्यू किया तो मैंने क्या किया होगा सर, मैंने अकाउंट से माइनस कर दिया होगा। मैंने कहा यार आज नहीं तो कल वो डीडी लगाएगा और मेरे अकाउंट से कम हो जाएगा, पर वो कैंसिल कर दिया, कैंसिल किया कर दिया तो मुझे अपोजिट काटना पड़ेगा, उसको वापस मैंने प्लस कर दिया। और भी बहुत सारी ट्रांजेक्शन्स हो सकती है, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि यही ट्रांजेक्शन्स है, और डिटेल में अगर समझना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, ठीक है सर। तो अब क्या है, अब मेरे कैश अकाउंट में पच्चीस हजार डॉलर प्लस है, डॉलर हो सकता है एस में डॉलर डॉलर बोल रहा हूँ यार, या एस एफ है, आप मैनेज कर लोगे। और यहाँ मेरा पोजीशन पांच हजार माइनस में है, पच्चीस हजार तो रखे है, पांच हजार माइनस में। अब इसको पढ़ना पड़ेगा कि क्या बोल रहा है, हमको मेंटेन कैसे करना है, ये ला-, ये इंपॉर्टेंट है। देखा, what steps would you take if you are required to maintain credit balance of S F thirty thousand in nostro account. कभी भी पहले अगर सुधारना है तो इसको सुधारोगे। बोले पच्चीस हजार से काम नहीं चलेगा, हमको तीस हजार क्या करना है, रखना है बैलेंस। तो कैसे रखे, पांच हजार डॉलर और खरीदिए, खरीद के अकाउंट में ट्रांसफर कर दीजिए। इट मीन्स मैं इसको क्या करूंगा, खरीदूंगा, इसको बोलते हैं स्पॉट बाय। कितना डॉलर और खरीदा जाएगा, पांच हजार। तब मेरा बैलेंस जो पच्चीस हजार है उसकी जगह कितना हो जाएगा, तीस हजार। पांच हजार और डॉलर खरीद के अकाउंट में तीस हजार मेंटेन कर लो। उसकी वजह से पोजीशन पे भी फर्क पड़ेगा। पांच हजार और प्लस कर दिया तो मेरा पोजीशन क्या हो गया, जीरो। ठीक है, अब पोजीशन क्या रखना है, बोला पोजीशन हमको ओवरबॉट पोजीशन रखना। ओवरबॉट मतलब अभी भले ही नहीं है पर फ्यूचर में प्लस होना चाहिए। तो फॉरवर्ड, फॉरवर्ड क्या करूंगा मैं, परचेस की करूंगा। फॉरवर्ड परचेस का मतलब फ्यूचर में डॉलर प्लस हो जाएगा। तो ये आपको लिखना पड़ेगा लाइन, बाकी आप मैनेज कर लेना यार, ठीक है। तो यही ऐसा हालांकि बनता ऐसे है, डेबिट क्रेडिट, ये नॉस्ट्रो अकाउंट मतलब कैश और ये एक्सचेंज पोजीशन, और यही लिखा है मैंने कि किस तरह से आप मेंटेन करोगे। यहाँ मिसप्रिंट था तीन हजार नहीं तीस हजार, और सर यहाँ ओवरसोल्ड ये पांच हजार, ठीक है। इसको मैं बहुत ज़्यादा नहीं समझा सकता, इसके लिए मैं डिस्क्रिप्शन में आपको डिटेल वीडियो दे रहा हूँ, अगर टाइम मिलेगा तो देख लेना, और जिन्होंने जिन, जिन्होंने रिवीजन कर, कर, कर रहे हैं उनको याद रखना।
अब रखते करेंसी ऑफ बोरोइंग। अब क्वेश्चन ही क्वेश्चंस, और जहाँ मुझे लगेगा कि ये क्वेश्चन मुझे नहीं करवाना चाहिए वो क्वेश्चन मैंने डाल तो दिया हूँ आपके लिए, मुझे ऐसा लगेगा आप खुद कर लोगे तो खुद कर लोगे, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 101, ये क्वेश्चन आईसीएआई का फेवरेट क्वेश्चन रहा था किसी जमाने में, कई बार आया हुआ, कई बार। Sun Limited is planning to import equipment from Japan, ये है सन लिमिटेड, और जापान, जापान से इंपोर्ट कर रहा है, इंपोर्ट कर रहा है तो पेमेंट भी करना है, और पेमेंट कितना करना है, येन 3400 लाख, येन में पेमेंट करना। करेंसी ऑफ बोरोइंग का मतलब क्या होता है, हमें ये डिसाइड करना कि हमें लोन कहाँ से लेना है। हो सकता है जापान में लोन मिल रहा हो, पर ऐसे नहीं मिलेगा, हो सकता है इंडिया से लोन मिल जाए। हमें पेमेंट करना है येन 3400 लैक्स, ठीक। The company may avail loans at 18% per annum with quarterly rest which it can import the equipment. बोल रहा है कंपनी को बैंक लोन दे सकती है 18% पर एनम के हिसाब से, पर क्वार्टरली कंपाउंडेड। क्वार्टरली का मतलब 3 महीने का, 3 महीने का रेट निकालो, अठारह इंटू थ्री, अठारह into three by twelve divided by hundred plus one, one point zero four five. पर कितने दिनों के लिए? शब्द लिखा है 180 डेज, 180 दिनों के लिए, मतलब 6 महीने के लिए। सिंपल सा ये है इस भाई साहब आप ये 3400 लैक्स इसको पेमेंट करना है, इसके लिए रुपया लगेगा, वो रुपया यहाँ से उधार ले लीजिए और दिखाइए कि यहाँ कैश आउटफ्लो कितना आएगा 6 महीने बाद। एक सिंपल सा तरीका ही है, ठीक है। दूसरा क्या है, दूसरा ये लिखा the company also an offer from Osaka branch of Indian based bank, यहाँ से भी उधार ले सकते हैं, बोल रहे हैं ये जापान की ब्रांच है और आपको मिलेगा 2% पर एनम के साथ। मतलब सीधी सीधी बात है सर, 1% पे पैसा उधार मिल रहा है, यस 1%, ये ज्यादा अच्छा है। पर यहाँ से क्या उधार मिलेगा, होगा क्या हिसाब किताब सर, यहाँ से उधार मिलेगा येन, आज हम इसको पेमेंट कर देंगे, तो फिर इसको पेमेंट कब करोगे, इसको सर 6 महीने बाद येन खरीदेंगे फॉरवर्ड रेट पर, और इतना जितना भी येन है 3400 लैक्स तो नहीं, 3400 लैक्स तो ये इसको दे देगा अभी के अभी, पर इसको विथ इंटरेस्ट पेमेंट करना पड़ेगा और जितना भी पेमेंट करना पड़ेगा उतना हम फॉरवर्ड रेट पे खरीद लेंगे। तो देखेंगे कितना रुपया लग रहा है और कुछ नहीं। बस एक बात यहाँ डाल दिया है लेटर ऑफ क्रेडिट की बात, वो मैं आपको समझा दूंगा। एक्सचेंज रेट दे रखा, कमीशन चार्जेस दो परसेंट दे रखा है ट्वेल्व मंथ के लिए, ये समझाना है बस, ठीक है, ठीक है। अब सवाल ये है, आपके पास दो ऑप्शन, पहला इंडिया से उधार ले, दूसरा जापान से उधार। इंडिया से उधार लेते हैं तो रेट दे रखा, रेट को मैंने ठीक ठाक सौ रुपया बराबर तीन सौ चालीस येन, तो मैंने इसको ऐसे कर रखा येन पर रुपीस तीन सौ चालीस डिवाइडेड बाय सौ, तो मैंने उसको थ्री पॉइंट फोर जीरो कर दिया। ऐसे इसको भी फॉरवर्ड रेट को थ्री पॉइंट फोर फाइव कर दिया ताकि मुझे दिक्कत ना हो। चलिए भगवान का नाम लेके कोशिश करें। तीन हजार चार सौ लाख येन आज ही देने हैं, मान लो आज ही देंगे यहां से उधार लेके, तो सर और रेट किसका दिया है, रेट रुपीस का दिया है, करेंसी कौन सी है, येन, डिवाइड की multiply divide three four double zero divided by three point four, एक हजार लाख रुपया हमको लगेगा। छह महीने बाद one point zero five into equal to into thousand, तो सर ये कैश आउटफ्लो आ गया one zero nine two point zero two five lakhs rupees. कोई दिक्कत है? कोई दिक्कत। अब यहां से उधार लेते हैं, यहां से क्या उधार लोगे सर? यहां से येन उधार लेंगे। हम इस बैंक से बोल रहे हैं, सुनो ना बैंक, हमको येन चाहिए और येन आ, मुझे नहीं चाहिए, आप यहीं की एक पार्टी है उसको पेमेंट कर दो। बोले ठीक है एक परसेंट के हिसाब से, पर बोले हम आपको उधार दे तो क्यों दे भाई, गारंटी क्या है, आप विदेश के हो, आप पैसे चुकाओगे कि नहीं चुकाओगे, आप अपने यहाँ के तो पैसे नहीं चुका रहे हो। मैंने कहा सुनो मैं गारंटी दिलवा रहा हूँ। इंडियन किसी बैंक से बोला कि प्लीज आप इसे गारंटी दे सकते हो क्या? बोले हाँ दे तो सकते हैं, पर हम चार्ज करेंगे दो परसेंट बारह महीने का, तो हम कमीशन चार्ज करेंगे, और कितना परसेंट? एक परसेंट। एक परसेंट कमीशन देना पड़ेगा। कौन सी बैंक को देना पड़ेगा? इंडियन बैंक को। मैंने कहा ठीक है चलेगा, एक परसेंट मैं दूंगा, आप प्लीज लोन तो दिलवाओ। होगी बात। मतलब अगर मैं इधर जाता हूं ना, इधर एक तो मुझे इंटरेस्ट इसको देना पड़ेगा, साथ में कमीशन का भी पैसा लगेगा। मैं तैयार हो गया। मैंने कहा पहले आप इनको दिलवाओ, इसने इसको लोन दे दी, इससे लोन लेके मैंने इसको पेमेंट कर दिया। अब इस भाई साहब को पेमेंट कब करना है? छह महीने बाद। एक परसेंट जोड़ लो, three four double zero into one point zero one. तो सर इस बैंक को पेमेंट करना है विद इंटरेस्ट ये three four three four lakhs. कब करना है? छह महीने बाद। तो छह महीने बाद कितने रुपए खर्च हो जाएंगे? Divided by three point four five. तो सर ये आ गया rupees nine nine five point three six lakhs.
ठीक है, ठीक है, ये तो हो गए हिसाब किताब। विथ इंटरेस्ट मेरा तीन छह महीने बाद इतना कैश आउटफ्लो है, पर कमीशन कब देंगे, सबसे इंपॉर्टेंट है कमीशन कब दिया जाएगा और कमीशन किस पे कैलकुलेट किया जाएगा। कमीशन कैलकुलेट किया जाएगा लोन अमाउंट। लोन अमाउंट है कितना, सर थर्टी फोर हंड्रेड लैक्स। पर यार हमें तो कमीशन रुपीज में क्या है, तो लोन अमाउंट रुपीज में बताओ सर एक हजार लाख, एक हजार lakh, thirty four hundred lakhs divided by three point four, तो सर एक हजार लाख का लोन है और एक हजार लाख का एक परसेंट, तो बोलो दस लाख मुझे कमीशन देना पड़ेगा। तो ये तो है, प्लस दस लाख भी कमीशन देना है। और कमीशन कब देना है, छह महीने बाद की आज, आज। अब एक समस्या आ गई, ये पेमेंट कब जाएगा, क्या इन दोनों को हम जोड़ सकते हैं? नहीं जोड़ सकते। ये कैश आउटफ्लो कब का है, छह महीने बाद का, और कमीशन कब का है, आज का। एक हजार का एक परसेंट दस लाख आज ही तो देना है, तो फिर कंपेरेबल नहीं है ना यार, इसका मुझे फ्यूचर वैल्यू निकालना पड़ेगा और फ्यूचर वैल्यू इसी रेट से निकालेंगे, इंडियन रेट से, मतलब one point zero four five power two करना पड़ेगा। ठीक है, वही चीज इसमें करवाया। ठीक है, ये option loan from Indian bank, कोई ज्यादा समस्या नहीं है, सीधा दिख रहा है one zero nine five point zero two five. Loan from Osaka branch, ये किसको जाएगा, ये ओसाका ब्रांच को जाएगा छह महीने बाद, और कमीशन, कमीशन हमने निकाला एक हजार लाख पे, एक परसेंट दस लाख, पर इसका मुझे फ्यूचर वैल्यू निकालना पड़ेगा। फिर मैंने क्या किया, नाइन नाइन फोर और उसको जोड़ दिया, तो टोटल आ रहा वन थाउजेंड सिक्स पॉइंट टू। फिर देख लेना यार कौन सा हमको सस्ता पड़ा है। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है, समझाने में टाइम लगा है। अब है currency of investment. Currency of investment मतलब हमको इन्वेस्टमेंट कहाँ करना है। ये क्वेश्चन अच्छा है, बार बार आया हुआ है। बड़े क्वेश्चन को लिखा है, your bank London office has surplus fund to the extent of dollar five lakh. बोले लंदन ऑफिस में हमारी बैंक है, किसी कस्टमर ने हो सकता है कि डॉलर पांच लाख हमारे पास रखा हुआ है, तो लंदन बैंक है वहां तो पाउंड रखा होना चाहिए ना, पर हो सकता है किसी कस्टमर का पैसा है डॉलर पांच लाख, ठीक है, और उसका रेट ऑफ इंटरेस्ट है चार परसेंट पर एनम।
इट मीन्स कस्टमर को कितने पीरियड के लिए अवेलेबल है? थ्री मंथ्स। इसका मतलब सर कस्टमर का है डॉलर पाँच लाख, उसको वापस भी करना पड़ेगा तीन महीने बाद, और उसका फंड चार परसेंट, चार into three by twelve divided by hundred plus one, मतलब सर तीन महीने बाद हमको वापस करना पड़ेगा डॉलर पाँच लाख पाँच हजार विथ इंटरेस्ट। पर अभी तो अवेलेबल है, अवेलेबल है, अभी आपके पास रखा हुआ है डॉलर, इसको करोगे क्या सर? इन्वेस्टमेंट। तो इन्वेस्टमेंट कहाँ किया जाए, एक्चुअल में क्वेश्चन ये है। तो बोले it proposes to invest this fund in, या तो लंदन में इन्वेस्ट कर दो, याद रखना यहाँ पाउंड चलता है, या तो न्यूयॉर्क में इन्वेस्ट कर दीजिए, याद रखना यहाँ डॉलर चलता है, या तो फ्रैंकफर्ट में इन्वेस्ट कीजिए, याद रखना यहाँ एफ एफ चलता है। रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है? And obtain the best yield without any exchange risk the following rates. Rate of interest London में इन्वेस्ट करोगे तो कितना परसेंट कमाओगे? पांच परसेंट, और यहाँ कितना? आठ परसेंट, और यहाँ कितना? तीन परसेंट। ठीक है, यहाँ तक मैंने फैक्टर निकाल के रख लिया, तीन महीने का फैक्टर कैसे निकाला होगा? पांच into three by twelve divided by hundred plus one, one point zero. ऐसे ही यहाँ भी तीन महीने का फैक्टर है वन पॉइंट जीरो और यहाँ one point double zero seven. क्यों निकाला है? इंटरेस्ट ऐड करने। और इसके अलावा रेट्स दे रखे हैं, रेट्स में यहाँ दिक्कत हो रही थी बच्चों को, पर अगर देखोगे तो market rates in London for dollar and euro, मतलब यार कॉमन करेंसी तो पाउंड हो गई डॉलर के लिए और यूरो के लिए। यहाँ यूरो एफ एफ की जगह यूरो लिख देना, यहाँ एफ एफ की जगह यूरो यूज हुआ तो ठीक है यूरो, ठीक है, ठीक है सर, ये यूरो यूज हो रहा है यूरो। अब रेट क्या है लंदन और न्यूयॉर्क? सर ये रेट्स में दिक्कत है, आप कैसे बता, पहली बात तो यहां से देख के कैसे समझोगे कि डॉलर पर पाउंड दिया कि पाउंड पर, अ, डॉलर दिया? तो सुनो, मुझे मालूम है पाउंड महंगा होता है, तो ये तो डॉलर पर पाउंड ही दिया होगा, डॉलर पर पाउंड। और देखो ना यहाँ रेट्स इन लंदन मतलब pound for US dollar and euro, मतलब पाउंड के लिए कितना डॉलर, पाउंड के लिए कितना यूरो, ऐसा। या फिर सीधा कॉमन सेंस लगाए कि यार पाउंड महंगा होता है और ये ज्यादा आ रहा है, मतलब ये करेंसी तो डॉलर ही होगी, इसलिए ये डॉलर पर पाउंड है। ऐसे ही मैंने फिर जब डॉलर पर पाउंड है तो यहाँ तो यूरो पर पाउंड ही होना चाहिए, इस तरह से गैसिंग किया और मैंने यहाँ लिख दिया, ये आ गया डॉलर पर पाउंड और ये आ गया यूरो पर पाउंड। ठीक, करें इन्वेस्टमेंट। सबसे पहले कहाँ इन्वेस्टमेंट करने का? सो सर लंदन में ही करते हैं, लंदन में इन्वेस्टमेंट करते हैं, फाइनल हो गए। आपके पास कितना पैसा अवेलेबल है? सर हमारे पास डॉलर पाँच लाख। तो पहले वहाँ पाउंड चलता है लंदन में, तो पहले उसको पाउंड में कन्वर्ट कर लेते, ठीक है। पाउंड में कन्वर्ट करते हैं, पाउंड का ही रेट दिया है, हमारे पास है डॉलर, बैंक डॉलर खरीदेगा मतलब बैंक पाउंड बेचेगा, ये वाला रेट। तो पाँच लाख डॉलर है, पाउंड का रेट दिया है, तो मल्टीप्लाई की डिवाइड डिवाइड, तो पाँच lakh divided by one point five three nine zero, ये आ गया पाउंड्स। कितना आ गया पाउंड्स सर? कन्वर्ट करने पे पाउंड आया three two four eight eight six point two nine, इतना पाउंड्स आ गए। इसको इन्वेस्ट करना पड़ेगा किस रेट पे? One point zero two five into one point zero one two five. तो विथ सर अब इन्वेस्टमेंट करके विथ इंटरेस्ट पाउंड आ गया three two eight nine four seven point three six है, मैं थ्री, इतना पाउंड आ गया। Thank God pound आ गया। अब मुझे डॉलर खरीदिए भाई साहब को वापस करना पड़ेगा ना पांच लाख पांच हजार डॉलर्स। यस, तो सर पूरा की पूरा पाउंड हम डॉलर में कन्वर्ट कर, यही मैं करता, मुझसे क्या गलती होती मालूम है इसमें? जितना पाउंड्स आया विथ इंटरेस्ट उसको सब के सब मैं डॉलर में इन्वेस्ट, डॉलर में कन्वर्ट करवा लेता। क्यों करवाएंगे भाई, आप तो लंदन के रहने वाले हो ना, लंदन में तो आपकी ब्रांच है, तो जितना लग रहा है उतना उतना खरीद के वापस कर दीजिए। आपको लग कितना रहा, पांच लाख पांच हजार डॉलर, तो उतना ही तो खरीदिए। अच्छा, तो अब मुझे क्या खरीदना है, पांच लाख पांच हजार डॉलर खरीदना है। कब खरीदना है? बाद में, तीन महीने बाद। तो मैं डॉलर खरीदने गया मतलब बैंक पाउंड बेचेगा, पक्का ना? मैं डॉलर खरीदने का बैंक पाउंड खरीदेगा, खरीदेगा तो इस रेट पे खरीद। तो पाँच लाख पाँच हजार डॉलर रेट पाउंड का दिया है, divided one point five four three zero, तो मेरे खर्च हो जाएंगे pound three two seven, three two seven two eight four point, इतने पाउंड खर्च हो जाएंगे। क्यों खर्च हो गए भाई? सर डॉलर खरीदना पड़ा ना पाँच लाख पाँच हजार, ठीक है। तो सर बाकी पाउंड्स तो हमारे बच गए, minus three two eight nine four seven point three seven, तो सर हमारा one six six two pound का फायदा हो गया। यस, यही उन्होंने किया।
अगर हम इन्वेस्टमेंट कहाँ करें, लंदन में। ठीक है, बाकी आप कर लेना। मैं एक, अ, रूट बता रहा हूँ आपको कि किस तरह से काम। सर दूसरा क्या कर सकते इसके अलावा, मेरे ख्याल से ये मैंने फॉरवर्ड रेट ट्रक वगैरह निकाल कर नहीं बताया, आप निकाल सकते। दूसरा सर, दूसरा न्यूयॉर्क में इन्वेस्ट करते हैं। न्यूयॉर्क में तो ऑलरेडी डॉलर चलता है सर, तो फिर पांच लाख डॉलर को उठाकर सीधा इन्वेस्ट कर दीजिए। ठीक है, अब न्यूयॉर्क की बात करते हैं सर, पांच लाख इंटू वन पॉइंट जीरो टू, तो सर डॉलर पांच लाख दस हजार आ जाएगा। कितना आ गया डॉलर, पांच लाख दस हजार, और हमारे पास तो डॉलर ही आ गया और डॉलर ही पेमेंट करना है, तो सर इसमें से डॉलर पांच लाख पांच हजार का हम पेमेंट कर देंगे, तो हमारे पास पांच हजार डॉलर बच जाएगा। बिल्कुल सही, आपके पास पांच हजार डॉलर बचेगा, पर आपको जो बताना है आंसर वो तो पाउंड्स में बताना है। उस डॉलर को क्या करोगे, क्या सर बेच के पाउंड्स खरीद लेंगे, किस रेट पे, फॉरवर्ड रेट पे, तो चेक करना पड़ेगा। हमारे पास डॉलर है, बैंक पाउंड बेचेगा ना सर, हाँ इस रेट पे बेचेगा, तो पांच हजार divided by one point five four seven five, तो सर आंसर आ गया थ्री टू थ्री वन। अगर हम न्यूयॉर्क में इन्वेस्ट करते हैं, यह है New York, investment in New York, answer आ गया किधर है, थ्री टू थ्री वन। सिंपल है। सबसे ज्यादा लंबा ग-, जाएगा अगर आप इन्वेस्टमेंट कहाँ कर रहे हो, यूरो में इन्वेस्ट कर रहे हो, आप फ्रैंकफर्ट में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, तब दिक्कत है। वही मुझे आपको समझाना है। चले हिम्मत दिखाएं, मुझे लिखने के लिए जगह चाहिए बोर्ड। पहली बात, आपके पास क्या है सर, डॉलर है पांच लाख, पर प्रॉब्लम है डॉलर और यूरो और डॉलर के बीच में रेट नहीं दिया। तो सबसे पहला काम यहाँ से, क्योंकि यार यहाँ तो हमको यूरो इन्वेस्ट करना पड़ेगा, तो पहले यूरो में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो सब, सबसे पहले हमें पांच लाख डॉलर को पाउंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा, मतलब बैंक पाउंड बेचेगा इस रेट पे, शायद ये वाला फिगर आया था three two four eight eight, इतना पाउंड्स आ गया। ठीक है, अब फिर से बैंक पाउंड खरीदेगा ये वाले रेट पे। आप यहां पहुंचे ना, आपको यूरो में कन्वर्ट करवाना, आपके पास कौन सी करेंसी आ गई, पाउंड्स, तो बै-, पाउंड का ही रेट, बैंक पाउंड खरीदेगा इस वाले रेट पे, तो डी-, पाउंड का है, पाउंड का ही रेट दिया है तो मल्टीप्लाई हो जाएगा three two four eight eight six point two nine into one point eight two six zero. तो अब हमारे पास सर यूरो आ गया।
यूरो जो आया उसको इन्वेस्ट कर देंगे into one point double zero seven five. तो सर विथ इंटरेस्ट यूरो आ गया five nine seven six nine one point six eight three, इतना यूरो आ गया, आ गया यूरो। अब भाई क्या करें, अब यूरो से वापस लेके चलना है तो यूरो से हमको क्या करना पड़ेगा सर, यूरो से पहले पाउंड में कन्वर्ट कर लेते हैं। यस, यूरो से पाउंड में कन्वर्ट करेंगे तो सर बैंक पाउंड बेचेगा और यूरो खरीदेगा, मतलब बेचेगा तो इस रेट पे, और रेट है पाउंड का, यही यूरो डिवाइड हो जाएगा, डिवाइड one point eight one five zero. तो सर अब हमारे पास आ गया पाउंड three two nine three zero six point seven one, इतना पाउंड आ गया। पर इतना थोड़ी ना खर्च करना है हमें वापस, हमें तो पांच लाख पांच हजार डॉलर ही तो वापस करना है, और उसके लिए पाउंड खर्च हो गए यही। यस सर, ये तो हमने पहले निकाल चुका है, three two seven two eight four point minus three two seven two eight four point five one. तो सर हमारे टू जीरो टू टू बचेगा टोटल मिला। यस, हमारे पास लास्ट में पाउंड टू जीरो टू टू बच जाएगा। सर यहाँ टू जीरो थ्री वन है क्योंकि मैंने यहाँ क्रॉस रेट निकाला है, इसी वजह से राउंडेड ऑफ की वजह से फर्क आ। लॉजिक मैंने आपको समझा। ये वाला क्वेश्चन भी आपको करना चाहिए एग्जाम के लिए, ठीक है। आगे चले, ये वाला क्वेश्चन वन जीरो एट भी अच्छा है सर। One zero one zero eight actual में क्या, this is international cash management. International cash management के मैंने दो क्वेश्चन रखे हैं, ये क्वेश्चन मैं करवाऊंगा और एक क्वेश्चन और है, ये क्वेश्चन मुझे ज्यादा अच्छा लगा उस क्वेश्चन के अपेक्षा, और एक क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क देने वाला हूँ, रिवीजन क्वेश्चन में ही मैं होमवर्क देने वाला हूँ, और मैं बता भी देता हूँ कौन सा क्वेश्चन हो। इंटरनेशनल कैश मैनेजमेंट का एक क्वेश्चन मैं करवाऊंगा और एक क्वेश्चन मैं होमवर्क, ये वाला वन वन टू है ना, मैं आपको होमवर्क देने वाला हूँ। बहुत आसान क्वेश्चन है, पर थोड़ा मुश्किल क्वेश्चन कौन सा है, कैश मैनेजमेंट वाला, ये वाला, ये वाला क्वेश्चन नहीं, ये वाला क्वेश्चन वन जीरो एट मैं आपको करवाने जा रहा हूँ, ठीक है। वन जीरो एट हम लोग कर रहे हैं। चलो जी, ये क्वेश्चन भी खत्म करें, अच्छा क्वेश्चन है ये भी।
देखा, suppose you are a treasurer of X Y Z P L C, आप कहाँ के हो? आपकी एक कंपनी है यूके की, और यूके में कौन सी करेंसी चलती है? पाउंड। और आपकी दो सब्सिडरी भी है, एक है एम्स्टर्डम में और एक है Switzerland. The Dutch subsidiary has surplus euro. जो एम्स्टर्डम है वहाँ यूरो आपके पास सात लाख पच्चीस हजार सरप्लस है। सरप्लस है तो आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। और सरप्लस कब तक है? तीन महीने तक। तीन महीने तक कोई चिंता नहीं, तीन महीने तक हमारे पास सरप्लस और हमें 91 डेज में जरूरत पड़ेगी। इसके अलावा स्विस सब्सिडरी के भी पास सरप्लस है सी एच एफ, और कितना सरप्लस है? 998077, और वो भी 91 डेज तक हमारे पास अवेलेबल है। ठीक है, यहाँ भी सरप्लस है। अच्छा, यहाँ एक्स वाई जेड जिसके पास पचहत्तर हजार पाउंड सरप्लस है, ये भी सरप्लस है, ये भी सरप्लस है, ये भी सरप्लस। और आपको बताना है advantage of swapping euro and S F into pound. Sir ये है क्या? ये बोल रहा है कि भैया हम कहाँ के एक्चुअल में, हम यूके के और हमारी दो सब्सिडरी, तो हमें ये देखना है कि कितना पैसा जमा हो जाएगा इन्वेस्टमेंट करने पर, पर बताना किसमें है? पाउंड्स में। बोले एक काम करते हैं, दो तरीके बताए उसने। बोले एक काम करते हैं, हम पुल कर ले, अलग-अलग इन्वेस्टमेंट करते हैं। यूके आपके पास पैसा है ना पाउंड्स, आप अलग इन्वेस्टमेंट करो। एम्स्टर्डम आपके पास यूरो है ना, आप अलग इन्वेस्टमेंट करो, जो भी रेट होगा उसके रेट में बता दूंगा, और फिर बाद में उसको वापस फॉरवर्ड रेट पे किसमें कन्वर्ट कर दो, पाउंड्स में, क्योंकि मैं देखना चाहता हूं पाउंड्स में टोटल मेरे पास तीन महीने बाद 91 डेज बाद कितना पाउंड्स इकट्ठा हो जाता है। अलग अलग करो। या फिर दूसरा क्या है, दूसरा यह है कि आप भी हमें आज की आज में पाउंड में कन्वर्ट कर लीजिए, आप भी पाउंड में कन्वर्ट कर दीजिए, और आपको कुछ नहीं करना क्योंकि आपके पास सरप्लस है 91 डेज के लिए, और 91 डेज और मैं सब की सब जितना भी पाउंड्स इकट्ठा हो जाएगा मैं 91 डेज के लिए, मतलब सेंट्रलाइज कैश मैनेजमेंट, सेंट्रलाइज का मतलब सबको मैं इकट्ठा कर देता हूं, और डिसेंट्रलाइज का मतलब अलग-अलग, आप इसको स्वैपिंग भी बोल सकते हैं। तो सबसे पहले हम सेपरेट सब अपना अलग-अलग इन्वेस्टमेंट कर लेते हैं, तो चलो कोशिश करते हैं। और ये दे रखा रेट ऑफ इंटरेस्ट, और ये रेट्स दे रखा, रेट्स को मैंने प्रॉपरली लिख लिया। ये पाउंड यहां चिपकाया है, इसका मतलब सर रेट है पाउंड पर यूरो।
और सी एच एफ यहाँ है, तो इसका मतलब है सर सी एच एफ पर पाउंड, उसके स्पॉट रेट यहाँ से देखकर लिख लिया है और उसके फॉरवर्ड रेट वो भी देखकर लिख लिया है। ये स्वैप पॉइंट्स दिया है तो ये प्लस कर दिया और ये डिसेंडिंग ऑर्डर में दिया तो माइनस कर दिया। ये हमको बेसिक चीजें हमको आता है और मैंने यहाँ प्रॉपरली लिख लिया है। यहाँ तक कोई समस्या है क्या? नहीं। अब रेट ऑफ इंटरेस्ट सर मान लो पाउंड है हमारे पास, हाँ सब अपना अपना कर रहा है, पाउंड पचहत्तर हजार है तो रेट ऑफ इंटरेस्ट देखो 91 डेज का। अगर आपके पास जीरो से एक लाख है तो पाउंड का रेट ऑफ इंटरेस्ट है एक परसेंट, एक परसेंट। पर मुझे तो सिर्फ 91 डेज का, तो 91 डेज का फैक्टर निकाल लिया, one into ninety one divided by तीन सौ साठ के हिसाब से किया, divided by hundred plus one, one point double zero two five three. ऐसे ही सात लाख पच्चीस हजार यूरो है तो यूरो यूरो का ये है और सात लाख पच्चीस हजार मतलब इस रेंज में आ रहा है, मतलब दो परसेंट, ये दो परसेंट, उसका फैक्टर 91 डेज का निकाल लिया, दो into ninety one divided by तीन सौ साठ divided by hundred plus one, one point zero, ये फाइव है, फाइव जीरो फाइव। ऐसे ही स्विट्जरलैंड में सी एच एफ है हमारे पास 998, मतलब सर इसके बीच में आएगा पांच लाख से दस लाख, यस। इसका परसेंटेज कितना, आधा परसेंट, आधा परसेंट है तो मैंने फैक्टर निकाल लिया 91 डेज का। ओके, अब हम लोग तैयार हैं, यस। पहले क्या करें, अलग अलग उसी पे बात हो रही थी, सबसे पहले इसका जुगाड़ कर लेते, सात लाख पच्चीस हजार into one point double zero five zero five, तो ये आ गया मेरा क्या, यूरो विथ इंटरेस्ट, जो भी आया मैं लिख नहीं रहा हूं। अब उसको मुझे यूरो और पाउंड, यूरो और पाउंड फॉरवर्ड रेट पे फोकस करना पड़ेगा, उसको मुझे पाउंड्स में कन्वर्ट कराना है। मतलब सर बैंक यूरो, यूरो का रेट दिया, बैंक यूरो खरीदेगा, यस, और यूरो का ही रेट दिया तो multiply into point six eight nine five, M plus में डाल दिया। कैलकुलेटर अच्छे से चलाओगे। इधर का काम हो गया, इधर का मैंने विथ इंटरेस्ट जो भी आया उसको इससे मल्टीप्लाई कर दिया और उसको एम प्लस में डाल दिया। ऐसी अब बात किसकी करेंगे, C H F nine nine eight zero seven seven into one point double zero one two six, ये आ गया मेरे पास सी एच एफ। अब तीन महीने बाद बैंक पाउंड बेचेगा, रेट है पाउंड का, दिया C H F, bank pound बेचेगा तो डिवाइड होगा, divided by two point three zero nine eight, इसको भी डाल दिया मैंने एम प्लस। और पाउंड तो है ही पचहत्तर हजार into one point double zero two five three, इसको भी एम प्लस किया, एम आर सी किया, तो मेरा टोटल पाउंड हो गया one zero one zero two five one के आसपास। अगर सब अपना अलग अलग करते, बाकी ये मैंने लिख के किया है।
ये यूरो, ये यूरो, तो सॉल्यूशन का वन जीरो वन जीरो, ये फाइनल आंसर। तीनों को मैंने पाउंड्स में कन्वर्ट कर लिया तो one zero one zero two five five, बिल्कुल सही। आप देख लेना ये फाइनल है, ठीक है सर। अलग अलग अगर इन्वेस्टमेंट करते हैं तो सर अगर हम सबको आज ही कन्वर्ट कर लेते हैं तो पचहत्तर, इसको आज ही पाउंड में कन्वर्ट करेंगे, आज ही पाउंड में कन्वर्ट करेंगे तो बैंक, अ, यूरो खरीदेगा। देखते हैं सात लाख पच्चीस हजार into point six eight five eight, और सर इसको भी आज ही पाउंड में कन्वर्ट करेंगे, मतलब सर आज ही पाउंड में बैंक पाउंड बेचेगा, मतलब sir nine nine eight zero seven seven divided by two point three three two six plus M plus M R C में डाल दिया प्लस सेवेंटी फाइव थाउजेंड, तो टोटल मिलाकर पाउंड एक लाख से ऊपर चला गया। और रेट क्या है five point three seven five, A one double zero double zero eight six, इतना पाउंड्स आज इकट्ठा हो गया अगर मैं स्वैप कर लेता हूँ। ये हो गया और इसको इन्वेस्ट कर दिया 5.3, तो कितना हो जाएगा one zero one three six seven four, one zero one zero two. तो सर ये वाला अच्छा है हमारा पास, स्वैपिंग इज बेटर। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है। वैसे तो मैं कैलकुलेटर में ही करवा दूं, बट आपको पता नहीं समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा कैलकुलेटर में, ऐसे नहीं समझा सकता, ऐसे में तो करने में बहुत टाइम लग जाएगा। ये क्वेश्चन भी आपको करना है। वन वन जीरो, सर कितना क्वेश्चन करवाऊंगे, क्या करूं, क्वेश्चन है ही इतने सारे फॉरेक्स में, ऐसा दिल ही नहीं करता कि ये क्वेश्चन छोड़ दूं, पर फिर भी मैं सोच समझ के क्वेश्चन करवा रहा हूं। ये क्वेश्चन भी अच्छा है इसलिए मैंने उठाया। अरे the treasury desk of global bank incorporation UK wants to invest करना है पाउंड, इन्वेस्ट करना है पाउंड, और कितना मिलियन है, दो सौ मिलियन है, एक जनवरी दो हजार नौ। कितने पीरियड के लिए इन्वेस्टमेंट करना है, छह महीने के लिए। अब कहां इन्वेस्ट करना है, तो बोले दो जगह है, या तो जापान में इन्वेस्ट करो या तो यूएस में इन्वेस्ट करो। है पाउंड, जापान में कौन सी करेंसी चलती है, येन, और यहां कौन सा करता है, चलता है डॉलर। जापान में इन्वेस्ट करना तो भैया कन्वर्ट करना पड़ेगा, कर लेंगे येन में। इन्वेस्ट करना है किसमें, इक्विटी, इक्विटी में इन्वेस्ट कर। जापान में जो इन्वेस्टमेंट हो रहा है वो इक्विटी में इन्वेस्ट हो रहा है, ठीक है। बोलते हैं अगर हम जापान में इक्विटी में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो हमारी डिविडेंड इनकम होगी येन ग्यारह सौ बयालीस मिलियंस। कौन सी डिविडेंड इनकम? इसके अलावा, इसके अलावा स्टॉक जो, अ, हम सिक्योरिटी खरीदेंगे वो दो परसेंट डिस्काउंट पे हो जाएगा। एक लॉस भी है।
जो इक्विटी खरीदेंगे वो दो परसेंट कम हो जाएगा उसका वैल्यू। इसके अलावा सर इसके द डैश का आल्सो टू अर्न, और इसके अलावा स्टॉक लेंडिंग स्कीम से हम दस मिलियन और कमाएँगे। ठीक, this security are sold on June, उनतीस जून को सेटलमेंट हो जाएगा और ये सब बता रखा है। सबसे पहला काम आपके पास क्या है, पाउंड्स कितना है, दो सौ मिलियन, पाउंड का ही रेट दिया है तो मल्टीप्लाई हो जाएगा इंटू वन फोर्टी एट। हमने लगाया उनतीस हजार छह सौ येन, उनतीस हजार छह सौ मिलियन येन्स। ठीक, <clears throat> अब मिलेगा क्या जरा देख सर, ग्यारह सौ बयासी मिलियन ये मिलेगा और स्टॉक लेंडिंग दस मिलियन ये मिलेगा, और ये जो येन है ये कम मिलेगा, मतलब कितने, दो परसेंट कम मिलेगा, माइनस दो परसेंट। तो सर ये येन मिलेगा two nine double zero eight million. Total yen कितना मिलेगा तीन महीने बाद, plus ten plus one one eight two. तो सर येन मिलेगा मुझे तीस हजार दो सौ मिलियन और वन फिफ्टी, और ये है येन। तो सर बिडास्क तो है ही नहीं, सीधा डिवाइड कर दो, डिवाइडेड बाई एक सौ पचास। तो पाउंड्स में कन्वर्ट करोगे तो टोटल पाउंड्स आ गया two zero one point three three three. तो उस हिसाब से देखा जाए, लगाया था दो सौ पाउंड्स, दो सौ मिलियन, आया है टू जीरो वन, तो सर उस हिसाब से हमें गेन है one point three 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 million. अगर हम किसमें इन्वेस्ट करें, जापान। अगर हम यूएस में इन्वेस्ट करते हैं तो यूएस में बोले आप बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करें, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में इन्वेस्ट करें, कितनी बेवकूफी वाली बात है। यहाँ रिस्क ले रहे हो और यहाँ बोले रिस्क फ्री पे इन्वेस्ट करेंगे। करो, सबसे पहले दो सौ को हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा, पाउंड का ही रेट दिया तो सीधा मल्टीप्लाई दो सौ इंटू वन पॉइंट टू एट, तो सर डॉलर टू फिफ्टी सिक्स, इस पे इंटरेस्ट मिलेगा पाँच परसेंट, तो छह महीने का one point zero two five into one point zero two five, तो सर ये डॉलर हो गया मेरे पास two sixty two point four zero. इसको कन्वर्ट करेंगे मतलब डिवाइड, डिवाइड one point three zero three three one, तो सर ये भी आ गया पाउंड्स two zero one point three three. तो यहाँ भी सर उतनी तो कमाई हो रही है पाउंड one point three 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 millions की, दोनों जगह एक जैसा, पर इसमें रिस्क ज्यादा इसमें रिस्क कम है, तो भाई सर इसमें इन्वेस्ट करो ज्यादा अच्छा। वैसे ही किया है, ये आपको दिख रहा होगा और ये भी आपको दिख रहा होगा, और लिखा हुआ कि क्या अच्छा है, तो यूएस गवर्नमेंट सिक्योरिटी में आपको इन्वेस्ट करना चाहिए। ठीक है, सॉरी इतना फास्ट करवाने के लिए। मैंने पहले ही बोला था वन वन टू में आपको होमवर्क दूँगा, बहुत हो गया यार क्लास ओवर करना। वन वन टू होमवर्क दूँगा, वन वन थ्री करवाना पड़ेगा, क्या कर ले, वन वन थ्री करवाना पड़ेगा। ऐसा क्वेश्चन है जो आपको समझ में नहीं आया, इसलिए ये करवा रहा हूँ।
पढ़ते, शायद ये मैं लास्ट ही क्वेश्चन करूँगा, इसके बाद नहीं करवाऊंगा, इसके बाद फॉरेक्स ही खत्म हो गया तो क्यों करूँ। लिखा ड्रिल डिप इनकॉर्पोरेशन यूएस की कंपनी है, ये सर यूएस की कंपनी, मार्कर भी नहीं चल रहा, यूएस की कंपनी। जो प्रोजेक्ट जिसने कॉन्ट्रैक्ट इंडिया में लिया है, कोई प्रोजेक्ट में पैसा लगाना है, तो प्रोजेक्ट में कितना रुपया लगना है, 500 करोड़ रुपया प्रोजेक्ट में लगने वाला, ठीक है, 500 करोड़ रुपया प्रोजेक्ट में लगाना, ओके। तो भाई आप तो यूएस के हो ना, आपके पास तो डॉलर है, या डॉलर कहीं से उधार लोगे, ठीक है ना। तो oil field along with equipment will be sold Indian government for 740 crore in 1 year time. एक ही साल का प्रोजेक्ट है, एक साल बाद इसको वापस मिल जाएगा और कितना रुपया मिल जाएगा, 740 करोड़ रुपए। लगाएंगे कितना, 500 करोड़, वापस कितना मिलेगा, 740 करोड़। Since the Indian government will pay for the amount in Indian rupees, the company is worried. Problem क्या है? प्रॉब्लम है कि हमको जो पैसा मिलेगा, लगा तो 500 करोड़ है, उसका दिक्कत नहीं है, पर जो पैसा मिलेगा ना वो इंडियन रुपीस में मिलेगा। तो इस भाई साहब को किस बात का डर है, कहीं रेट जो रुपया मिल रहा है वो डॉलर कहीं डेप्रिशिएट ना हो जाए, या फिर नहीं समझ में आ रहा तो फ्लक्चुएशन तो है, क्योंकि इस पर्सन को तो यार रुपया मिलने वाला ना, दिक्कत है, इसके यहाँ तो डॉलर चलता है। Construct a swap that will help to Drilldip to reduce the exchange rate risk. Sir swap कैसे कंस्ट्रक्ट होगा बेटे सुनो मेरी बात, जो आईसीएआई ने सॉल्यूशन किया है वैसे में कर। अच्छा, और ये बता भी रखा, assume that Indian government offer a swap at spot rate dollar fifty in 1 year, then should the company then should the company opt for this option, ठीक है, or should it just do nothing. The spot rate 1 year expected to 54, आप और रेट ऑफ लोन दे रखा 8%। अब समझना कि काम क्या होगा। ये क्वेश्चन मैं आपको मैं समझा दूंगा कि किया क्या है, पर आप कहोगे इससे पता कैसे लग रहा है, इससे पता लगाना मुश्किल। आप गए इंडियन गवर्नमेंट के पास स्वैप करने, देखो स्वैप करने, आप, आप ये कहते हो कि सुनो इंडियन गवर्नमेंट, आप मुझे आज 500 करोड़ रुपए दे दीजिए, बदले में मैं आपको डॉलर दूंगा, ऐसा नहीं है कि, और किस रेट से दूंगा, 50 के हिसाब से मैं आपको डॉलर 10 करोड़ दे दूंगा। कहां से लाऊंगा, आप मेरी बात समझो, मैं इंडियन गवर्नमेंट के पास गया, मैं कहता हूं आज प्लीज मुझे 500 करोड़ दे दीजिए, दस डॉलर, दस करोड़ डॉलर रख लो अपने पास, आपको आगे जो करना है कर ले, और ठीक एक साल बाद मैं आपको 500 करोड़ वापस करूंगा। मैं खरीदूंगा आज और वापस करूंगा एक साल बाद, और मेरा जो 10 मिलियन 10 करोड़ डॉलर है वो मुझे वापस कर दे। सीधी सी बात, मैं 500 करोड़ आज बाई sell, buy sell swap कर रहा हूं मैं, बाई सेल। सर तो मतलब ये 10 करोड़ की 10 करोड़ डॉलर वापस करेंगे? हाँ सर, इसका क्या फायदा? इसका फायदा होगा, हो सकता है वो 10 करोड़ इधर ट्रांसफर कर दे और फ्यूचर में जब रेट कम हो जाएगा, हो सकता है कि 10 करोड़ डॉलर उसको 40 के हिसाब से मिल जाए या जो भी हो, वो 10 करोड़ का 10, इसको क्या फायदा, इससे हमको मतलब नहीं है। वो मैंने समझाया एक्चुअल में क्वेश्चन में, सीधी सी बात है, हम 500 करोड़ रुपए आज लेंगे और जब 740 मिलेगा तो 500 करोड़ वापस कर देंगे, हमारा 10 करोड़ का 10 करोड़ हमको वापस मिल जाएगा डॉलर। पर आज 10 करोड़ डॉलर लगेगा ना, उसके लिए हम लोन ले लेंगे एक साल के लिए, कितने परसेंट के हिसाब से? 8% के हिसाब से। यहां तक ठीक है। तो 500 करोड़ का टेंशन खत्म मेरा, 500 करोड़ आज लेकर इधर लगा दूंगा, इधर से जो मिलेगा 500 करोड़ वापस मिलकर मेरा 10 मिलियन डॉलर मुझे मिल जाएगा। हालांकि उसका कॉस्ट है 10 मिलियन का 10 मिलियन मिल जाएगा, पर उसका कॉस्ट 8% मुझे लगेगा। सर तो 240 का क्या करोगे? 240 के लिए फॉरवर्ड कवर करूंगा, या फिर जो भी रेट होगा, नहीं करूंगा, जो भी रेट होगा उससे कन्वर्ट करूंगा, और रेट कितना हो जाएगा बोल रहा 54। या तो कुछ मत करो, मत करो स्वैप, जो भी आएगा 740 करोड़ उसको किससे कन्वर्ट करवा लेना, 54 से कन्वर्ट करना, आपकी मर्जी आपको कैसे करना, ठीक है। देखो यहां से कैश आउटफ्लो टुडे कितना जाएगा, 10 करोड़ जाएगा, 10 करोड़ जाएगा ना, इंडियन 500 करोड़ आया वो डॉलर दूं, एक साल बाद 10 करोड़ वापस आ जाएगा हमारे पास डॉलर, लेकिन उसका कोई इफेक्ट पड़ा क्या? कोई इफेक्ट नहीं पड़ा। और बचा हुआ 240 करोड़ हम 54 के हिसाब से कन्वर्ट कर देंगे तो डॉलर आ जाएगा 4.44 करोड़, और कॉस्ट ऑफ 10 करोड़ जो उधार लिया था उसका आठ परसेंट पॉइंट एट एट करोड़ ये जाएगा। 10 करोड़ जाएगा, 10 करोड़ आएगा, ये तो नेट हो गया, लेकिन 240 पे हमें 54 के हिसाब से 4.44 करोड़ आएगा और साथ में मुझे इंटरेस्ट देना पड़ेगा यार, तो देना पड़ेगा, ये माइनस है, तो मुझे इफेक्टिव क्या पड़ा 3.64 करोड़ अगर मैं स्वैप कर लेता हूं। अगर स्वैप नहीं करता हूं तो स्वैप नहीं करता हूं तो 10 करोड़ का तो लोन लेना पड़ेगा, उसका कॉस्ट आ गया पॉइंट, और जो 740 करोड़ है वो 54 के हिसाब से कन्वर्ट कर दूंगा, तो ये पैसा जा रहा है, ये पैसा जा रहा है और ये आ रहा है, तो नेट मेरा 2.904 करोड़ का प्रॉफिट होगा। तो क्या स्वैप करना अच्छा है या स्वैप करना अच्छा है? सॉरी थोड़ा स्पीड से चल रहा पर बहुत हो गया, इससे ज्यादा नहीं खींच सकता ये भाई, ये तो मैं नहीं करवा सकता, बहुत गहरा कॉन्सेप्ट, तो प्लीज या तो इसको छोड़ दो, पर मैं आपको रास्ते बता रहा हूं, या तो डिस्क्रिप्शन में जाइए और डिटेल में लेक्चर देख लीजिए, या तो अपने आप रिवीजन कर लीजिए। रिवीजन करना चाहिए, वैसे मैंने डाला है मतलब रिवीजन करना चाहिए। दो ऑप्शन है।
अपने आप रिवीजन कीजिए, समझ में आ जाएगा। दिस इज ट्रांजैक्शन एक्सपोजर और ऑपरेटिंग एक्सपोजर, इकोनॉमिक या इकोनॉमिक एक्सपोजर का क्वेश्चन है। या तो डिस्क्रिप्शन, या जो बच्चे करना चाहते हैं जिनके पास टाइम भी है, डिस्क्रिप्शन में जाइए, मैं इसका वीडियो आपको प्रोवाइड कर देता हूँ, क्योंकि बहुत मुझे उतना ही टाइम लगेगा समझाने में एक्चुअली, ठीक, कम से कम आधा घंटा लग जाएगा इसको, उतना टाइम है नहीं है ना आपके पास ना मेरे, ठीक है जी। तो ये क्वेश्चन मैंने आपको छुड़वा दी। ये क्वेश्चन सिंपल है, होमवर्क। इस क्वेश्चन में ऐसे मेरी जरूरत नहीं है इस क्वेश्चन, बस खत्म। तो एक ही क्वेश्चन है जिसको मैं बोल रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन में जाकर देख लेना। और एक नोस्ट्रो वोस्ट्रो मैंने करवाया तो, पर मुझे नहीं मालूम आपको समझ में आएगा कि नहीं आएगा। बाकी आज जो भी क्वेश्चन करवा रहा हूँ ऑलमोस्ट मेरा यूट्यूब में है ही है, तो उसका भी लिंक मैं शेयर कर देता हूँ, ठीक है जी। समस्या ये है तो बाकी चैप्टर्स नहीं हो पाएँगे, नहीं हो पाएँगे, नहीं हो पा रहा। एक काम ये हो सकता है कि मैं आपको पुराना जो लेक्चर्स है उसका लिंक शेयर कर दूँ, रिवीजन उससे, वो तो कम समय के हैं, उससे रिवीजन कर लीजिए। उसके बाद उससे हो जाएगा आपका रिवीजन, ठीक है सर। उसके बाद आपको करना क्या है, उसके बाद मैं एक लेक्चर दूँगा जिसमें जो नए क्वेश्चंस आए हुए हैं अभी वो प्रोवाइड करवा देता हूँ, उसका वीडियो बना देता हूँ, आपका टेंशन खत्म हो जाएगा। नए क्वेश्चन की सभी के लिए होगा, नए क्वेश्चन, नए क्वेश्चन कवर हो जाएगा, जो अभी के पेपर में, पिछले पेपर में, उससे पहले पेपर में जो भी क्वेश्चन आएगा वो निकाल लेता हूँ और मैं कहता हूँ भैया ये करके चले जाना, ये नए क्वेश्चन ये हो जाएगा। एक दो पेपर ही हो गए, ज्यादा नहीं है, दो तीन ही क्वेश्चन हो गए, कुछ नया कुछ पुराना या नहीं होगा, एक आध पॉइंट नया होगा तो वो डिस्कस करवा देता ठीक है। दूसरा काम मुझे क्या करवाना है, बहुत सारे बच्चों का ऐसा है कि यार सर, अ, एक ऐसा कर दो आप, दो घंटे में पूरा SFM, दो से तीन घंटे में चार्ट के माध्यम से कॉन्सेप्ट्स के माध्यम पूरे कॉन्सेप्ट्स कवर हो जाए। तीन घंटे देखिए, दो घंटे देखिए, तीन घंटे भी ज्यादा बढ़, दो घंटे के अंदर पूरा डेरिवेटिव में क्या था, फॉरेक्स में क्या था, क्या करना, एक बार में क्वेश्चन नहीं होंगे, सिर्फ कॉन्सेप्ट वाला वीडियो बताओ। बहुत सारी डिमांड आ रही है, वो मैं करने वाला हूँ, उसके लिए मुझे टाइम चाहिए, वो लास्ट में ही काम आने वाला, ठीक है। इतना काम, थैंक यू सो मच, आपने साथ दिया। फॉरेक्स बहुत लंबा चला गया, अनएक्सपेक्टेड, इतना मुझे उम्मीद नहीं था कि इतना चला जाए, पर मेरी कोशिश है कि सारे ही क्वेश्चन कवर करूं और मैंने किया है, ठीक है। तो अब कब मिलेंगे हम लोग? अब हम नहीं मिलेंगे, रिवीजन आप बाकी उसका मैं लिस्ट दे देता हूँ नीचे डिस्क्रिप्शन में, प्लीज इस लेक्चर के डिस्क्रिप्शन जरूर। थैंक यू सो मच, और बात नहीं करना चाहता, बाय बाय।